नमस्कार, KhariKhari में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आंचल। Bihar में सियासी संग्राम मचा हुआ है और इसी बीच एक के बाद एक बड़े नेता का बयान सामने आ रहा है। क्या कुछ होगा ये कुछ ही घंटों में पता चल जाएगा, लेकिन जिस तरीके से नीतीश कुमार ने बड़े खेल की तैयारी की थी वो पूरी तरीके से अब ध्वस्त नजर आ रही है। और बताया ये जा रहा है कि Lalu Yadav Bihar में अब बड़ा खेला करने जा रहे हैं। Lalu Yadav का क्या कुछ होगा कदम और किस तरीके से उन्होंने बनाई है रणनीति और किस तरीके से bjp और नीतीश कुमार बुरी तरीके से Bihar में फंस गए हैं, इस पर आगे विस्तार से चर्चा करेंगे। लेकिन आप सभी जान रहे हैं कि Bihar में अभी तक ये बताया जा रहा था कि नीतीश कुमार अगर वो bjp के साथ आते हैं तो गठबंधन जो है वो कमजोर होगा। इंडिया गठबंधन एक तरीके से नीतीश कुमार को लेकर जो हम चर्चा करते आए हैं कि नीतीश कुमार थे और किस तरीके से लोगों को वो जोड़कर लाए, bjp ये चाह रही थी कि नीतीश कुमार को हटाकर अब एक तरीके से गठबंधन को कमजोर किया जाए, तो अब यहां पर बैकफायर हो रहा है। नीतीश कुमार के आने से एनडीए में भी खलबली मच गई है और जो घटक दल हैं वो अब बैठक पर बैठक कर रहे हैं, जेपी नड्डा और amit shah से मुलाकात कर रहे हैं। तो दूसरी तरफ नीतीश कुमार के इधर आने से, अगर वो अभी तक ये खबर नहीं है कि वो bjp के साथ आ गए हैं, लेकिन बताया ये जा रहा है कि जल्द ही वो एनडीए में शामिल हो सकते हैं। लेकिन अगर वो एनडीए में शामिल होते हैं तो किस तरीके से जबरदस्त फायदा इंडिया गठबंधन को होने वाला है। मल्लिकार्जुन खड़गे और लालू प्रसाद की भी बातचीत हो गई है। ऐसे में बताया ये जा रहा है कि जल्द ही Bihar, Bihar में फ्लोर टेस्ट हो, हो सकता है। जी हाँ, ये बड़ी खबर आ रही है और Bihar की राजनीति पल पल बदल रही है, पल पल बड़े बड़े डेवलपमेंट हो रहे हैं और लगातार जो नेता हैं वो बैठक कर रहे हैं। दिल्ली से लेकर Bihar तक बैठकें, बैठकों का दौर जो है वो शुरू हो गया है। अब ऐसे में इस पर विस्तार से चर्चा करेंगे और इस पर विस्तार से चर्चा करने के लिए हमारे सहयोगी, हमारे ऑनलाइन एडिटर अमलेंदु उपाध्याय जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अमलेंदु जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। अमलेंदु जी, आप देख रहे हैं कि जो बड़े-बड़े घटनाक्रम हैं वो सामने आ रहे हैं, किस तरीके से लगातार इस बात की चर्चा हो रही है कि Bihar में कुछ ही घंटों में कुछ बड़ा ऐलान हो सकता है और ये ऐलान जो है वो Lalu Yadav के तरफ से किया जा सकता है। क्या कुछ खबर है आपके पास और क्या कुछ चल रहा है Bihar में इस वक्त, हमारे दर्शकों को बताइएगा।
देखिए, जो मेरे पास सूचना है उसके मुताबिक ये है कि Bihar में अब बड़ा खेल होने जा रहा है और ये खेल अब लालू प्रसाद यादव करने जा रहे हैं। ये खेल अब नीतीश कुमार की तरफ से या भारतीय जनता पार्टी की तरफ से नहीं होगा। लालू प्रसाद यादव ने जो पिछले दिनों जिस तरीके से खबरें चली उसके बाद बी प्लान पे काम करना शुरू किया और उनका प्लान बी जो है वो तैयार है और शायद आज या कल में ही जो है हो सकता है कि तेजस्वी यादव जो है वो सरकार बनाने का दावा पेश कर दें या मतलब कोई और पेश कर दे, लेकिन वो आरजेडी की तरफ से दावा जो है वो पेश होगा सरकार बनाने का और इसकी तैयारियां जो है वो पूरी कर ली गई हैं। तो ये कुल मिलाकर के जो है अभी तक सूचनाएं हैं और ये भी, ये भी सूचनाएं हैं कि नीतीश कुमार का लगभग जो है वो जाना तय हो चुका है कि वो एनडीए के साथ जा रहे हैं।
जी।
हालांकि अभी भी जो है सुबह जेडीयू के जो नेता हैं और पुराने अध्यक्ष हैं ललन सिंह, उनका भी एक बयान वायरल हो रहा है काफ़ी ज़्यादा। वो भारतीय जनता पार्टी को लेकर के किस तरीके से घेर रहे हैं और नीतीश कुमार को लेकर के वो बातें कर रहे हैं कि नीतीश कुमार का भारतीय जनता पार्टी ने किस तरीके से अपमान किया, ये सारी बातें वो सब कह रहे हैं। लेकिन अब ललन सिंह को कितना मालूम है कितना नहीं मालूम है ये तो पता नहीं, लेकिन जो खबरें हैं उन खबरों के मुताबिक तो यही है कि नीतीश कुमार का जाना लगभग भारतीय जनता पार्टी के साथ तय हो गया है। और उधर लालू प्रसाद यादव ने जो अपनी तैयारी पूरी कर ली है कि अब किसी भी तरीके से सरकार जो है वो आरजेडी के समर्थन से ही बनेगी और आरजेडी की बनेगी, मतलब एक तरीके से कहा जाए तो उसको समर्थन से वहाँ सरकार बनेगी और भारतीय जनता पार्टी को मौका नहीं मिल पाएगा कि वो कि, किसी भी तरीके से नीतीश के साथ मिलकर के कोई खेल कर पाए।
जी जी अमलेंद्र जी, और इस वक्त बड़ी खबर ये आ रही है कि जो जेडीयू के विधायक हैं वो अब संपर्क में नहीं है। एक बड़ी जो रणनीति है वो किस तरीके से तैयार की गई और उसके तहत ये लगातार फैसले लिए जा रहे हैं और बताया जा रहा है कि नीतीश कुमार जो है वो बड़ा खेल करने की तैयारी में है। लेकिन दूसरी तरफ खबर ये भी है कि लालू प्रसाद भी बड़ा गेम कर रहे हैं और बताया जा रहा है कि इस बार गेम जो है वो नीतीश कुमार नहीं बल्कि लालटेन करने वाली है और इस बार लालटेन जो खेल करने वाली है उसकी आहट bjp और नीतीश कुमार दोनों को हो गई है। इसीलिए अगर आप देखेंगे तो इससे पहले बाकी राज्यों में स्थिति जल्द ही साफ हो जाती थी जहां पर भी ऑपरेशन लोटस चलता था, लेकिन बिहार में अगर देखा जाए तो ये काफी दिनों से चीजें जो है वो चल रही थी। लेकिन नीतीश कुमार जो है वो लगातार ये कह रहे थे कि नहीं भाई हम नहीं जा रहे हैं, क्योंकि नीतीश कुमार को भी ये पता है कि अगर वो bjp के साथ जाते हैं तो उनका नुकसान होने वाला है, पार्टी टूटने के कगार पर है। बताया जा रहा है कि लालू प्रसाद यादव के संपर्क में कई विधायक भी हैं और ऐसी खबरें आ रही हैं। और अगर आप देखेंगे तो मीडिया में भी लगातार ये खबरें चल रही हैं कि Lalu Yadav ने इस बार कई बार फोन भी किया नीतीश कुमार को, क्योंकि नीतीश कुमार और उनके जो नेता हैं वो लगातार ये कह रहे हैं कि हम कहीं भी नहीं जा रहे हैं, गठबंधन में ही हैं। लेकिन वहीं दूसरी तरफ जिस तरीके से देख रहे हैं कि मंत्रियों ने कामकाज करना छोड़ दिया है, तो ये क्या संकेत मिल गए हैं कि अब फ्लोर टेस्ट की जो बात की जा रही थी होने जा रहा है और bjp और नीतीश कुमार का गठजोड़ जो है वो बन रहा है। दूसरी तरफ Lalu Yadav भी सरकार बनाने का दावा पेश कर सकते हैं।
नहीं देखिए, अभी तो मुझे लगता है गेंद अभी नीतीश कुमार के पाले में ही है, उनको तय करना है कि वो किस समय जाकर के इस्तीफा देते हैं और किस तरह वो नया सरकार बनाने का दावा पेश करते हैं। लेकिन अगर वो इस्तीफा देते हैं और जिस समय इस्तीफा देंगे तो उसी समय दूसरा तरफ से दावा जो है वो सरकार बनाने का तुरंत पेश कर दिया जाएगा, इसकी तैयारी पूरी हो चुकी है। तो अब नीतीश कुमार असल में मुझे लगता है ये तरीके से फंस गए हैं पूरी तरीके से इस चक्रव्यूह में, और डबल होशियारी करने की जो उन्होंने कोशिश की, जो क्रॉस करने का उन्होंने कोशिश किया, उसमें जो है वो एक तरीके से मात खा गए हैं। और भारतीय जनता पार्टी को भी ये उम्मीद नहीं थी कि लालू प्रसाद यादव जो है वो इस तरीके का खेल कोई कर देंगे।
जी।
तो लालू प्रसाद यादव के खेल के आगे इस समय जो नीतीश कुमार एक तरीके से कहा जाए वो असहाय से नजर आ रहे हैं। तो अब जो कुल मिलाकर के सूचना है, मुझे लगता है कि इस पर तैयारी शायद काफ़ी समय पहले से ही लालू प्रसाद यादव ने शुरू कर दी थी, क्योंकि जिस तरीके की सूचना है, जिस तरीके की खबरें सब चल रही थी, कि नीतीश कुमार जो है वो कुछ गड़बड़ कर सकते हैं या वो भारतीय जनता पार्टी के संपर्क में है या वो जिस तरीके से बार बार इंडिया गठबंधन को लेकर के बयान दे रहे थे, तो उससे एक चीज़ तो समझ में आने लगी थी कि कुछ ना कुछ मामला गड़बड़ चल रहा है। आपको याद होगा कि जिस समय राजीव कुमार सिंह, ललन सिंह जो थे वो अध्यक्ष पद से हटाए गए, तो उस समय संवाददाताओं ने Lalu Yadav से पूछा कि वो खबर यह है कि आपने जो है चूँकि राजीव सिंह ललन सिंह को अपने साथ कर लिया है और उनके साथ बारह विधायक हैं, तो वो इसलिए जो है वो नीतीश कुमार जो है उनको अध्यक्ष पद से हटा रहे हैं। तो लालू प्रसाद यादव ने इसका कोई जवाब नहीं दिया था और ना उनके चेहरे पे कोई उसके भाव आए थे, बल्कि उन्होंने था उस पत्रकार को एक तरफ से हाथ से हटा दिया था और उसका कोई जवाब नहीं दिया था। तो उस समय Lalu Yadav की जो भाव भंगिमा थी उससे ये समझा जा सकता था कि उस सवाल में कहीं ना कहीं कुछ दम था और लालू प्रसाद यादव एक महीना पहले ही इसकी तैयारी कर चुके थे कि अगर नीतीश कुमार कोई पलटी मारते हैं जिस तरह की उनके बारे में कहा जाता है तो फिर वो इसकी जो है वो पूरी काट करेंगे। दूसरा आपको ये याद होगा कि जब सरकार बनी इनकी दोबारा से, तो विधानसभा अध्यक्ष जो है वो आरजेडी ने अपना बनाया,
जी।
वो नीतीश कुमार को नहीं दिया, मतलब जेडीयू को नहीं दिया। सारा खेल जो था वो वहीं से, मतलब ये इस, इस गठबंधन की शुरुआत जो हुई तो वो नीतीश कुमार को लेकर के मुझे लगता है कि लालू प्रसाद यादव पहले से सतर्क थे और उन्होंने ये इस मौके का फ़ायदा तो उठाया कि नीतीश कुमार भारतीय जनता पार्टी से अलग हों और फिर नीतीश कुमार को जो एक तरीके से बाद में आकर के बेनकाब किया जाएगा, ये फिर पलटी मारते हैं। लेकिन ये उनके दिमाग में रहा होगा कि ये कभी भी फिर पलटी मार सकते हैं, तो इसलिए वो विधानसभा अध्यक्ष उन्होंने आरजेडी का अपना बनाया। तो अब जो सारा खेल होगा वो विधानसभा की फ्लोर पर ही होगा, वो चाहे नीतीश कुमार इस्तीफा सौंपते हैं, दोबारा सरकार बनाने का दावा करते हैं या आरजेडी दावा करती है, आना जो है वो फ्लोर पर ही होगा अब जो है एक तरीके से।
जी।
हालांकि पहले गवर्नर के पाले में गेंद रही है, अगर नीतीश कुमार इस्तीफा देते हैं दोनों तरफ से होता है तो आरजेडी अपने विधायकों की परेड भी करा सकती है। तो मतलब इसकी सारी तैयारियां जो है वो पूरी एक तरीके से हो चुकी हैं, ये जो है हमारे पास सूचनाएं हैं।
जी।
तो अब जो है वो अब ये क्या होता है, अभी तो पहले नीतीश कुमार को अपना दांव चलना है, मुझे लगता है कि शायद वो आज चल सकते हैं। हालांकि सूचना ये थी कि अट्ठाईस तारीख को उन्होंने जनता की बैठक बुलाई है विधायकों की, अपने अट्ठाईस को बुलाई है, लेकिन उससे पहले ही ये समझा जा सकता है कि शायद लालू प्रसाद यादव जो है उससे पहले ही कोई खेल कर सकते हैं और हो सकता है कि पहले ही जाकर के राज्यपाल से उनका दल जो जाकर के मिल ले। तब देखना यह कि शाम तक क्या डेवलपमेंट होते हैं आंचल जी।
जी जी अमलेंदु जी, और इसी बीच अगर देखा जाए तो भाजपा के जो समर्थक हैं वो भी नाराज बताए जा रहे हैं और सोशल मीडिया पर तमाम वीडियोस उनके सामने आ रहे हैं कि अगर नीतीश कुमार bjp के साथ आते हैं तो मैं bjp को वोट नहीं दूंगा, इस तरह की बातें जो है वो चल रही हैं। और दूसरी तरफ उनके जो सहयोगी दल हैं, अगर आप देखें एलजेपी चिराग पासवान, वो भी amit shah और जेपी नड्डा से सीधे मुलाकात करने पहुंच गए और कल ही उन्होंने कहा था कि मैं दिल्ली जा रहा हूं। कहीं ना कहीं वो जो घटक दल है वो भी नाराज नजर आ रहे हैं। हालांकि bjp उन्हें मनाने की कोशिश कर रही है और जब चिराग पासवान उनसे मिलकर निकले जेपी नड्डा और amit shah से मुलाकात करके, तो उन्होंने बयान भी दिया और कहा कि आ, हमें आश्वासन दिया गया है। तो किस बात का आश्वासन दिया गया अमलेंदु जी, इस बात को आप बखूबी समझ रहे होंगे कि क्या कुछ होने जा रहा है। उसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि अभी जो माहौल बन रहा है वो गठबंधन को लेकर पॉजिटिव है।
मतलब क्या bjp इस बात को मान रही है कि उसकी हालत खराब है? और बताया तो ये भी जा रहा है अमलेंदु सर कि जो अंदर खाने से खबर है, हालांकि खबर कितनी सही है कितनी गलत है इसकी पुष्टि हम नहीं कर सकते, लेकिन खबर ऐसी आ रही है कि bjp ने सर्वे कराया है और उस सर्वे के बाद ही ये सब कुछ जो है वो हो रहा है। नीतीश कुमार को अपने पाले में लाने की भरपूर कोशिश की जा रही है और जो bjp के नेता इससे नाराज बताए जा रहे थे उन्हें फटकार भी लगी है और amit shah ने उस सर्वे को सामने रख दिया है और दिखा दिया है कि हमारी हालत ये है, स्थिति ये है, अगर हम नीतीश कुमार को अपने पाले में नहीं लाए तो हम यहां पर पूरी तरीके से बर्बाद नजर आ रहे हैं।
देखिए, सिर्फ वहीं की बात नहीं है, ये भारतीय जनता पार्टी अच्छे तरीके से समझ रही है कि 2024 में उसकी सरकार बनने नहीं जा रही है। ये भारतीय जनता पार्टी को समझ में आने लगा है। वो उन्होंने सारे दांव पेच करके देख लिए और जिस सर्वे की आप बात कर रही हैं तो खबरें यही है कि कोई सर्वे भारतीय जनता पार्टी ने कराया है और सर्वे में ये बात निकल करके आई कि अकेले भारतीय जनता पार्टी अगर Bihar में लड़ती है तो जीरो पे आएगी, मतलब इंडिया गठबंधन वहाँ बहुत ज़बरदस्त तरीके से स्वीप कर रहा है।
हम्म।
उसके बाद ही जो है नीतीश कुमार को साथ लेने की जो है इस प्लानिंग पे फिर जो है फिर से काम भारतीय जनता पार्टी ने करना शुरू किया। लेकिन ये प्लान उनका कितना कामयाब होगा, अब ये है कि अब जिस तरीके से इंडिया गठबंधन सतर्क था इसको लेकर के और नीतीश कुमार को लेकर के जिस तरीके के अविश्वास बढ़ता जा रहा था, उसके बाद फिर जो है वो भारतीय जनता पार्टी के सामने दिक्कतें जो है वो काफ़ी ज़्यादा अब, अब बढ़ गई हैं। अब वो नीतीश कुमार को अगर साथ लेते हैं तो देखिए दुगना नुकसान जो है वो भारतीय जनता पार्टी को हो रहा है। एक तो अब उनका कार्यकर्ता कहने लगा है कि आप इस पलटू राम को बार बार जो है अपने साथ क्यों ले लेते हैं, मतलब ये यही शब्द जो है वो सोशल मीडिया पर अब इस्तेमाल कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता, भारतीय जनता पार्टी के समर्थक।
हम्म। जी।
हालांकि इस शब्द को जो था वो ईजाद किया था तेजस्वी यादव ने, लेकिन अब तेजस्वी यादव से वो शब्द उधार लेकर के भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता जो है वो इसका प्रयोग कर रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व को चेता रहे हैं कि अगर आपने नीतीश कुमार को अब साथ में दिया तो भारतीय जनता पार्टी को वोट नहीं देंगे। दूसरा, नीतीश कुमार की जो विश्वसनीयता थी वो अब इस तरफ भी खत्म हो गई, यानी दोनों तरफ से नीतीश कुमार की विश्वसनीयता तो जो है वो पूरी तरीके से एकदम समाप्त हो गई है इस पूरे प्रकरण के बाद। अब नीतीश कुमार का कहीं जाते भी हैं तो हो सकता है नीतीश कुमार अकेले जो हैं वो जाएं भारतीय जनता पार्टी के साथ और उनके सारे साथी जो हैं वो सब आरजेडी के साथ चले जाएं, ये भी बड़ी बात जो है हो सकती है।
जी जी।
तो अब नीतीश कुमार हालांकि अभी टटोलने की कोशिश कर रहे हैं कि उनकी पार्टी के अंदर क्या चल रहा है, तो गोपाल मंडल या अशोक चौधरी किस्म के लोग जो हैं वो नीतीश कुमार के साथ हैं और नीतीश कुमार अभी उनके ऊपर ही भरोसा कर रहे हैं, तो चूंकि वही लोग जो हैं उनके साथ में देखे जा रहे हैं या विजय चौधरी उनके साथ में देखे जा रहे हैं, तो इस तरीके के लोग अभी साथ में उनके देखे जा रहे हैं। लेकिन जो महत्वपूर्ण बात यह है कि जो सूचनाएं हैं, हम लोगों के पास भी सूचनाएं हैं कि आरजेडी ने जेडीयू के बड़े विधायकों का एक चंक जो है वो अपने साथ मिला लिया है और इसीलिए नीतीश कुमार अब जो है वो परेशान से नजर आ रहे हैं।
जी।
लेकिन कुल मिलाकर के इस पूरे प्रकरण में जो है आंचल जी, नीतीश कुमार की छवि बहुत ज़्यादा खराब हुई और नीतीश कुमार अपने राजनीति के और जीवन के अंतिम दौर में जो है जिस तरीके की अब संकट का सामना कर रहे हैं, इसके बाद बड़ा मुश्किल है कि नीतीश कुमार जो है राजनीति के अंदर जो है इस तरीके से अब आगे चल के सर्वाइव कर पाएँ।
हम्म।
दूसरी तरफ संभावनाएं ये भी जताई जा रही हैं कि कहीं भारतीय जनता पार्टी भी तो नीतीश के साथ कोई खेल नहीं करना चाहती है, ताकि नीतीश कुमार का कांटा जो है एक तरीके से हमेशा के लिए दूर हो जाए। क्योंकि नीतीश कुमार को अगर नीतीश कुमार इस समय जाते हैं भारतीय जनता पार्टी के साथ और एंड टाइम पे भारतीय जनता पार्टी उनके साथ कोई खेल कर देती है, उनको मुख्यमंत्री नहीं बनाती है, उनको समर्थन नहीं देती है, तो जाहिर सी बात है कि फिर आरजेडी विश्व सरकार बना लेगी और नीतीश कुमार फिर अकेले खड़े नजर आएंगे एक तरीके से मिला के। भारतीय जनता पार्टी असल में लंबे समय से ये चाहती थी कि बिहार में वो जो है प्रमुख विपक्षी दल के रूप में उभरे और वहाँ सरकार बनाए। नीतीश कुमार के रहते हुए उसको ये जो था उस समय तक संभव नहीं हो पा रहा था। लेकिन जब इस पिछले विधानसभा चुनाव के बाद नीतीश कुमार ने भारतीय जनता पार्टी के साथ मिलकर के सरकार बनाई तो भारतीय जनता पार्टी ने इस प्लान बी पे जो है एक तरह से काम करना शुरू कर दिया था और ये उन्होंने विधानसभा चुनाव के दौरान ही शुरू कर दिया था। भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरीके से एलजेपी का इस्तेमाल किया नीतीश कुमार को नुकसान पहुंचाने के लिए, हालांकि उससे नीतीश कुमार को भी नुकसान पहुंचा और आरजेडी को भी उससे नुकसान पहुंचा था।
जी जी।
अगर वो एलजेपी भारतीय जनता पार्टी के साथ और नीतीश कुमार के साथ मिलकर लड़ती तो तेजस्वी की स्पष्ट सरकार जो थी बन बन जाती। उसने बहुत जगह नुकसान जो था वो आरजेडी को ज़्यादा पहुंचाया, लेकिन उसके पीछे रणनीति भारतीय जनता पार्टी की यही थी कि किसी भी तरीके से नीतीश कुमार को कमजोर किया जाए और उसके बाद भारतीय जनता पार्टी उनके ऊपर दबाव बनाए। इत्तेफाक ऐसा हुआ कि समीकरण ऐसे बन गए कि भारतीय जनता पार्टी जो को ये देखने लगा कि नीतीश कुमार की पलटी मार करके आरजेडी के साथ ना चले जाए, तो उनको मुख्यमंत्री बनाने का तो उसने मजबूरी में उस समय फैसला कर लिया, लेकिन पीछे से लगातार जो थी वो भारतीय जनता पार्टी उनकी पार्टी को तोड़ने की कोशिशें करती रही और इस पे प्रयास होता रहा कि किसी भी तरीके से नीतीश कुमार की पार्टी जो है वो तोड़ दी जाए और नीतीश कुमार को पैदल कर दिया जाए। नीतीश कुमार को ये बात जो थी समझ में आ गई थी जब आरपी आरसीपी सिंह को जो था वो केंद्र में मंत्री बनाया गया, तो उस समय जो था उनको समझ में आ गया था कि ये अब खेल भारतीय जनता पार्टी करने जा रही है और एक एकनाथ शिंदे जो उनकी पार्टी के अंदर तैयार किए जा रहे हैं। उसके बाद नीतीश कुमार ने जो है वो एकदम से फिर पलटी मारी और फिर उन्होंने जाकर के राबड़ी देवी से माफ़ी मांगी और आरजेडी से मिले किस तरीके से, वो सारी चीज़ें फिर अब सब इतिहास जो है उनका खंगाला जा रहा है कुल मिलाकर के।
जी।
अब जो नीतीश कुमार करने जा रहे हैं तो मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी भी ये चाहती है कि अब नीतीश कुमार को निपटा दिया जाए और लालू प्रसाद यादव तो अब चाहते ही हैं कि नीतीश कुमार को अब निपटा दिया जाए। तो इस पूरे प्रकरण में मुझे लगता है कि जो डबल होशियार बनने की कोशिश नीतीश कुमार कर रहे थे वो डबल होशियारी शायद नीतीश कुमार को ही अब जो है वो लीलने जा रही है।
जी जी जी।
अब देखना यह है कि दांव पेंच किस तरीके से होते हैं।
जी।
हालांकि नीतीश कुमार भी काफ़ी घाक समझे जाते हैं, घाक राजनीतिज्ञों में उनका शुमार होता है और उनके बारे में जो सोशल मीडिया पर काफ़ी कुछ जो है वायरल हो रहा है, लोग लिख रहे हैं कि भाई राजनीतिक दल अभी तक जनता को मूर्ख बनाते थे, मगर नीतीश कुमार ऐसे राजनेता हैं जो राजनीतिक दलों को मूर्ख बनाते हैं। तो अब देखना यह कि राजनीतिक दलों को मूर्ख बनाने की जो नीतीश कुमार की कला है तो वो अब वो कला में जो है वो सिद्ध सफल हो पाते हैं या नहीं हो पाते हैं, या खुद मूर्ख बन जाते हैं, या जो है थोड़े दिन में, थोड़े दिन क्या थोड़ी देर में भी जो है ये स्पष्ट हो सकता है। चलिए
जी बिल्कुल, और कुछ ही घंटे बचे हुए हैं, स्थिति बिहार की क्या है वो साफ हो जाएगी। लेकिन इससे पहले तेजस्वी यादव का बड़ा बयान सामने आया। तेजस्वी यादव ने यह साफ कर दिया है कि आसानी से तख्ता पलट नहीं होने देंगे और ताजपोशी भी आसानी से नहीं होने देंगे।
मतलब साफ है कि लालू ने प्लान बना लिया और पूरा मोर्चा जो है वो लालू ने संभाल लिया। बताया जा रहा है कि इस बार जो है वो लालू पटखनी देने के लिए तैयार हैं, क्योंकि अगर देखा जाए अमलेंदु जी, इससे पहले अगर तो लालू प्रसाद जो है वो जेल में थे और उसके बाद Bihar में बहुत सारे प्रकरण हुए, लेकिन बताया जा रहा है इस बार कि Lalu Yadav जो है वो जेल से बाहर हैं और इस बार पटखनी Lalu Yadav देने वाले हैं। मल्लिकार्जुन खड़गे से भी उनकी बात, बातचीत हो गई है और अगर देखा जाए तो जो बहुमत का आंकड़ा है 122 सीटें चाहिए, दो सौ तैंतालीस सीट है विधान विधानसभा की Bihar में। अब ऐसे में 120 जो है समर्थन Lalu Yadav को मिला हुआ है, आरजेडी और वाम दल और congress को मिलाकर 120 सीटें उनके पास हैं, सिर्फ दो विधायकों की कमी है। ऐसे में बताया ये भी जा रहा है कि जीतन राम मांझी से भी वो संपर्क में है, हालाँकि प्रस्ताव उनके तरफ से दिया गया था, उसके बाद खबर ये आई कि खारिज कर दिया गया है, लेकिन अब ये खबर है कि बातचीत चल रही है और भले ही साफ तौर पर वो खारिज करने की बात सामने आई हो और जब ये बात खुल गई कि जीतन राम जीतन राम मांझी से Lalu Yadav की बातचीत चल रही है तो उसके बाद ऐसी खबर चलाई गई, लेकिन अंदर ही अंदर दोनों से बातचीत चल रही है और जल्द ही कुछ बड़ा हो सकता है।
देखिए, निश्चित तौर पे कुछ बड़ा हो सकता है। और एक एक समीकरण आप समझिए, जीतन राम मांझी अब किसी भी हाल में नीतीश कुमार के साथ सरकार में शामिल नहीं हो सकते, क्योंकि विधानसभा के अंदर जिस तरीके से नीतीश कुमार ने जीतन राम मांझी को बाकायदा नाम लेके और जाति सूचक एक तरीके से कहा जाए उनके ऊपर टिप्पणियां की, तो उससे अब जीतन राम मांझी जो है वो काफ़ी ज़्यादा आहत बताए जाते हैं।
हम्म।
तो जीतन राम मांझी जो है वो किसी भी तरीके से अब नीतीश कुमार के साथ सरकार में शामिल नहीं होंगे, ऐसा समझा जाता है, क्योंकि उनका अहम जो है वो अब चोट मार रहा है कुल मिलाकर के। तो अब देखिए, राजनीति में कोई भी जो है कोई किसी से कमजोर नहीं होता है और सब अपने सम्मान के लिए जाते हैं, कोई अपना अपमान कराने के लिए राजनीति में नहीं होता है। तो वो चाहे नीतीश कुमार हो चाहे जीतन राम मांझी हो, कोई भी अपने अपमान के लिए राजनीति में नहीं है। तो नीतीश कुमार ने अगर जीतन राम मांझी का अपमान किया तो मुझे लगता है कि ये सही समय जो है वो जीतन राम मांझी के लिए आया है कि वो अपने अपमान का बदला नीतीश कुमार से लें। और राजनीति में अपमान का बदला लेना ही सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण जो समझा जाता है कि कौन अपने अपमान का बदला किस तरीके से लेता है। जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी जो है नीतीश कुमार से अपने अपमान का बदला लेना चाहती है और नीतीश कुमार ने अपने अपमान का बदला भारतीय जनता पार्टी से लिया था, ठीक वही परिस्थितियां जीतन राम मांझी के साथ है। जीतन राम मांझी भी जो है वो नीतीश कुमार से अपने अपमान का बदला लेना चाहेंगे और इससे बढ़िया अवसर जो है नीतीश कुमार को, जीतन राम मांझी को फिर नहीं मिलेगा कि वो नीतीश कुमार से अपने अपमान का बदला ले पाएँ।
जी।
तो, तो जीतन राम मांझी अगर खेल कर जाते हैं और भारतीय जनता पार्टी का साथ छोड़ करके वो आरजेडी के साथ और महागठबंधन में शामिल हो जाते हैं, हालांकि वो पहले महागठबंधन में थे, तो अगर वो शामिल हो जाते हैं उसके बाद जो है कुल मिलाकर के फिर खेल जो है Bihar का वो काफ़ी ख़राब होगा।
जी जी जी। जी जी।
और एलजेपी को लेकर के भी सूचना यही है कि एलजेपी भी जो है वो नीतीश कुमार के साथ जाना नहीं चाहती है, लेकिन शायद एलजेपी को तो समझा लेंगे amit shah जो है, लेकिन जीतन राम मांझी को समझाना जो है वो लगता है काफ़ी मुश्किल होगा।
जी जी, और अमलेंदु जी, इस वक्त हम जीतन राम मांझी की बात कर रहे हैं और इस वक्त खबर ये आ रही है कि अब जीतन राम मांझी से भी bjp संपर्क साधने की कोशिश कर रही है और बातचीत करने का दौर जो है वो शुरू हो गया है। बताया जा रहा है कि अब उनकी मुलाकात जो है वो होने जा रही है। Bihar में जिस तरीके से हंगामा मचा हुआ है, अब जीतन राम मांझी जो है यहाँ पर बड़ी कड़ी नजर आ रहे हैं। एक तरफ लालू प्रसाद यादव के साथ भी उनकी बताई जा रही है कि बातचीत चल रही है, तो दूसरी तरफ सम्राट चौधरी जो कि प्रदेश अध्यक्ष हैं वो जीतन राम मांझी को साधने के लिए पहुंच गए हैं, मुलाकात करने गए हैं और मुलाकात करके अब वो वापस लौट रहे हैं।
अब सवाल यह है कि अगर जीतन राम मांझी को मनाने के लिए सम्राट चौधरी कहें तो पहले सम्राट चौधरी से पूछा जाए कि उनका साफा जो है वो उन्होंने खोल दिया है कि बंधा हुआ है साफा। तो जीतन राम <laughs> सम्राट चौधरी ने ही कहा था कि वो साफा तब उतारेंगे जब नीतीश कुमार को गद्दी से उतार देंगे। तो क्या नीतीश कुमार को गद्दी से उतारने की, की जो उनकी शपथ थी वो वो कहाँ चली गई है सम्राट चौधरी की? तो बहरहाल कुल मिलाकर राजनीति में इस तरह की शपथ ली जाती है और सब शपथ तोड़ी जाती है। अब का उनका amit shah का भी बयान जो है वो वायरल हो रहा था, कल हम लोगों ने सुनवाया भी था कि वो किस तरीके से कह रहे थे, अभी थोड़े दिन पहले ही कह रहे थे कि नीतीश बाबू आपके लिए और ललन सिंह आपके दरवाजे आपके लिए जो है वो भारतीय जनता पार्टी के दरवाजे हमेशा के लिए बंद हो गए, लेकिन दरवाजे तो भारतीय जनता पार्टी खोले बैठी है।
जी।
तो जब भारतीय जनता पार्टी दरवाजे खोले बैठी है तो सम्राट चौधरी भी अपना साफा फिर खोल देंगे, तो वो तो एक अलग का मसला है। लेकिन अगर वो गए हैं जीतन राम मांझी को मनाने के लिए तो मुझे नहीं लगता है कि जीतन राम मांझी जो है वो अब तैयार होंगे भारतीय जनता पार्टी और नीतीश कुमार के साथ जाने के लिए, क्योंकि नीतीश कुमार ने बाकायदा उनको नाम लेकर के भरी सभा में जो है वो बहुत कहा जाए बेइज्जत किया था, बहुत ज़्यादा किया था और बहुत अपशब्दों में एक तरीके से कहा जाए वो इस्तेमाल किया था।
जी। जी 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 अमलेंदु जी, यहाँ पर एक बड़ी खबर आ रही है सामने। आपने देखा कि इससे पहले जो ऑफर दिया गया था आरजेडी की तरफ से, Lalu Yadav की तरफ से, कि संतोष मांझी को डिप्टी सीएम का पद ऑफर किया गया था, लेकिन अब खबर यह आ रही है कि जीतन राम मांझी को सीएम पद, यानी कि जो जीतन राम मांझी की पार्टी है उसे सीएम पद देने के लिए, हमको सीएम पद देने के लिए आरजेडी तैयार हो गई है। शायद ये खबर bjp को मिली है, इसीलिए bjp उनके घर पर उनसे मुलाकात करने के लिए पहुंची है।
हाँ, तो अभी अब ये भी एक बड़ी दिलचस्प चीज़ है, यानी कि अगर जीतन राम मांझी को चीफ मिनिस्टर बनने का प्रस्ताव आरजेडी की तरफ से चला गया है और भारतीय जनता पार्टी अब अगर जीतन राम मांझी के दरवाजे पर जा रही है तो फिर जीतन राम मांझी के दरवाजे पर भारतीय जनता पार्टी तभी जाए फिर जब जीतन राम मांझी को चीफ मिनिस्टर बनाने का प्रस्ताव लेकर के जाए। यानी कि हर तरीके से कुल मिलाकर के नीतीश कुमार अब मुख्यमंत्री नहीं होंगे।
जी।
मतलब दोनों तरफ से अब इसकी तैयारियां शुरू हो रही हैं कि जी, अब जी नीतीश कुमार मुख्यमंत्री नहीं होंगे। तो जिसे कहते हैं कहावत जो है कि आबैल मुझे मार, तो नीतीश कुमार ने आबैल मुझे मार वाली जो है वो कहावत जो है वो चरितार्थ कर दी है। मतलब खुद ही जो है उन्होंने मुसीबत अपने लिए खुद मोल ले ली है, मुख्यमंत्री भी नहीं रहेंगे और आगे क्या रहेंगे क्या नहीं रहेंगे ये अब आने वाला समय बताएगा। हालांकि राजनीति में किसी के भी समाप्त होने की घोषणाएं नहीं की जा सकती हैं, कोई भविष्यवाणी नहीं की जा सकती है कौन समाप्त हो रहा है कौन आगे जाएगा। लेकिन जो चीज़ें सामने आ रही हैं, जिस तरीके के समीकरण सामने आ रहे हैं, जो, जो परिस्थितियाँ सामने दिख रही हैं, उससे ये समझा जा सकता है कि अब नीतीश कुमार की राजनीति जो है वो एक तरीके से कहा जाए वो दी एंड की तरफ जा रही है और ये दी एंड अपना इस तरीके का नीतीश कुमार ने खुद चुना है, इसके लिए कोई दूसरा जो है वो दोषी नहीं है।
जी। जी।
आंचल जी,
जी अमलेंदु जी, कल तक हम केसी त्यागी का बयान सुना रहे थे और केसी त्यागी त्यागी ये कह रहे थे कि सब कुछ ठीक चल रहा है, लेकिन अब उनका बयान आ रहा है कि इंडिया गठबंधन टूट के कगार पर है, congress के अड़ियल रवैये ने इसे तार तार कर दिया है। इस बयान से अब क्या कयास लगाए जाएं?
देखिए, इस बयान से ये कयास लगाया जाए कि अभी थोड़ी देर पहले ही जो इंडिया गठबंधन के एक और सदस्य हैं समाजवादी पार्टी, उसके जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं अखिलेश यादव, उन्होंने ट्वीट किया है अभी कोई दो, दो, दो घंटा पहले कि congress के साथ उनका सीट शेयरिंग हो गया है और मजबूती के साथ अच्छी सीटों के साथ जो है वो तालमेल हो गया है और चुनाव में जा रहे हैं।
जी जी।
तो congress का अड़ियल रवैया, जो अगर अड़ियल रवैये की बात होती तो ये तो उत्तर प्रदेश के अंदर होना था अड़ियल रवैया, तो क्योंकि वहीं congress को सबसे ज़्यादा दिक्कत आ रही थी अखिलेश यादव के साथ जो थी वो सीटों की शेयरिंग करने के लिए।
जी।
कुल मिला के देखा जाए तो Bihar में तो congress की स्थिति उत्तर प्रदेश के मुकाबले ज़्यादा अच्छी है, तो वहाँ तो इस तरह की चीज़ें थी ही नहीं। और खुद जो थे वो केसी त्यागी ही कल कह रहे थे कि दिक्कत जो है वो यहाँ नहीं है, दिक्कत बंगाल में और पंजाब में है, यहाँ सब ठीक ठाक है और इंडिया एकजुट है। तो आज अगर नीति <laughs> मतलब केसी त्यागी ये कह रहे हैं तो इसको समझा जा सकता है कि वो तैयारियां जो है मतलब चाल शुरू हो गई हैं उनके वो पाला बदलने की, और उसके लिए अब जो वो एक्सक्यूज़ जो है वो ढूंढे जा रहे हैं।
जी।
तो वो एक्सक्यूज़ कितना काम करते हैं ये तो आने वाला समय बताएगा। चूंकि अब देखिए जनता के अंदर भी बहुत ज़्यादा नीतीश कुमार की जो है वो छवि बहुत ज़्यादा खराब हो गई है। और जैसा मैंने पहले भी कहा कि भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता जो है वो भी लगातार ये टिप्पणियाँ कर रहे हैं कि इस पलटूराम को अगर आप भारतीय जनता पार्टी ने अपने साथ लिया तो भारतीय जनता पार्टी को भी वोट नहीं देंगे। तो भारतीय जनता पार्टी के सामने बड़ा संकट है कि नीतीश कुमार को अगर फिर से वो मुख्यमंत्री बनाने के लिए समर्थन देती है तो, और अगर समर्थन नहीं देती तो नीतीश कुमार को तो मतलब नुकसान फिर हो ही जाएगा। तो मुझे ये लगता है कि हो सकता है कि भारतीय जनता पार्टी इस रणनीति पर काम कर रही हो कि किसी भी तरीके से अब नीतीश कुमार को समाप्त जो है किया जाए, और नीतीश कुमार ये चूंकि दांव चल चुके हैं तो अब उस पर जो है आगे काम किया जाए, नीतीश कुमार को बुलाया जाए, उनसे पहले कहा जाए कि पहले आप इस्तीफा दीजिए, और इस्तीफा देने के बाद जो है फिर तब उनको जो है वो समर्थन वमर्थन की बातचीत की जाए। और अगर नीतीश कुमार पहले इस्तीफा दे देते हैं तो फिर नीतीश कुमार के हाथ से बाजी निकल जाएगी, फिर सब कुछ भारतीय जनता पार्टी और आरजेडी जो है वो तय करेंगे कि किसके पास कितना समर्थन है और फिर वो सरकार बनाने की करेंगे। मेरे पास जो सूचना है वो सूचना ये है कि लालू प्रसाद यादव बिल्कुल काम कर चुके हैं, नीतीश कुमार जैसे जैसे ही इस्तीफा देंगे तुरंत आरजेडी जाकर के सरकार बनाने का दावा पेश कर देगी और फिर गवर्नर के सामने अपने विधायकों की परेड भी करा देगी।
जी।
तो ऐसे में फिर नीतीश कुमार का दावा वहां नहीं चल पाएगा और फिर गवर्नर की मजबूती हो जाएगी। क्योंकि supreme court ने जिस तरीके से महाराष्ट्र में गवर्नर की भूमिका को लेकर के सख्त टिप्पणी की, उसके बाद फिर गवर्नर्स के लिए जो है वो सरकार के इशारे पर, केंद्र सरकार के इशारे पर नाचना बहुत मुश्किल सा एक तरीके से हो जाएगा। तो अब बहुत सी चीज़ें जो है वो गवर्नर के हाथ में होंगी, लेकिन गवर्नर जो है वो मजबूर होंगे क्योंकि विधायकों की परेड अगर आरजेडी करा देगी तो फिर नीतीश कुमार को सरकार बनाने के लिए या भारतीय जनता पार्टी को सरकार बनाने के लिए बुलाया संभव नहीं हो पाएगा। फिर फ्लोर पर तय होगा और फ्लोर पे विधानसभा अध्यक्ष तय करेंगे। विधानसभा अध्यक्ष जो है वो महाराष्ट्र की तरीके से फिर चीज़ें नहीं होंगी। तो इसीलिए भारतीय जनता पार्टी भी जो थी अभी तक कोई स्पष्ट जो थी वो बात करने से बच रही थी और ये अब चीज़ एकदम एक तरीके से कहा जाए कि वो सब चीज़ें सामने आ रही हैं कि अब जो है वो खेल खुल चुका है Bihar में।
जी जी बिल्कुल अमलेंदु जी, और इस वक्त बड़ी खबर यह है कि बयानबाजी जो हो रही थी अब उसका दौर समाप्त हुआ है, अब बड़ी रणनीति पर काम हो रहा है और बताया जा रहा है कि जल्द ही कुछ ही घंटों में कुछ बड़ा ऐलान किया जा सकता है। Lalu Yadav की तरफ से यह ऐलान हो सकता है, तो क्या इस बात को माने कि Lalu Yadav सरकार बनाने जा रहे हैं Bihar में? अमलेंदु जी।
नहीं, निश्चित तौर पे अब जो ऐलान होगा, जैसा मैंने आपको बताया कि सूचना ये है कि लालू प्रसाद यादव ने तैयारी कर ली है और पूरी तैयारी है, विधायकों की परेड वो तुरंत जो है वो करा देंगे राजभवन में ले जा कर के और दावा पेश कर देंगे। तो ऐसा होता है तो फिर नीतीश कुमार के पास फिर इस्तीफा इस्तीफा ही बचेगा और गवर्नर को स्वीकार करना पड़ेगा और फिर सब कुछ विधानसभा के फ्लोर पर तय होगा। तो वहाँ इंतजाम सब किया हुआ है लालू प्रसाद यादव ने पहले से ही।
जी।
और इस मुझे लगता है कि जो जैसा मैंने पहले भी कहा कि इसकी भनक काफ़ी समय पहले से लग गई थी, चूँकि सरकार में भी शामिल थे और बड़ी पार्टी वहाँ है और इसीलिए जो था वो नीतीश कुमार लालू प्रसाद यादव के पास भी सारी सूचनाएं सब आ रही होंगी। और उनके चूँकि देखिए जो जेडीयू में जो नेता हैं तमाम, वो सब कभी कभी ना कभी लालू प्रसाद यादव के साथ भी काम कर चुके हैं। तो अब जैसे एक शिवानंद तिवारी जो इस समय आरजेडी के उपाध्यक्ष हैं, बड़े नेता हैं, वो पहले जेडीयू में भी हुआ करते थे। और एक तरीके से कहा जाए कि जो लालू प्रसाद यादव के ऊपर तमाम मुकदमे मुकदमे सब चले, उस समय जो है वो नीतीश कुमार और शिवानंद तिवारी की भूमिका जो थी वो सब समझी जाती थी कि उनके ही उस, उस सब की वजह से हुआ था। तो वो शिवानंद तिवारी भी नीतीश कुमार से मिलने के लिए गए थे और फिर उन्होंने नीतीश कुमार के बारे में बड़ी सख्त टिप्पणी एक तरीके से कर दी थी। तो ये सारी चीज़ मतलब तो सूचनाएं सब जो थी वो लालू प्रसाद यादव के पास इसका मतलब आ रही थी कि नीतीश कुमार कुछ गड़बड़ कर सकते हैं, जिस तरीके की उनकी भावभंगिमा सब हो रही थी। इंडिया गठबंधन को लेकर के वो जिस तरीके से बात कर रहे थे, कर्पूरी ठाकुर के जन्म शताब्दी समारोह में जिस तरीके से उन्होंने जाकर के बातें की और परिवारवाद को लेकर के जो सब कहा। हालांकि लोगों का कहना यह कि नीतीश कुमार ने लालू लालू प्रसाद यादव को लेकर के टिप्पणी नहीं की थी परिवारवाद को, उन्होंने रामविलास पासवान और भारतीय जनता पार्टी में राजनाथ सिंह और प्रेम कुमार धूमल इन सबको लेकर के वो टिप्पणी की थी परिवारवाद को लेकर के, लोग जो परिवार को बढ़ाते हैं।
जी।
तो लेकिन वो चूंकि वो कहना भूल गए, मेंशन करना भूल गए, बताया जाता है कि उनको भूलने की बीमारी भी हो गई है नीतीश कुमार को, ये पता नहीं सच है कि नहीं है, लेकिन ये चर्चाएं हैं कि शायद उनको भूलने की बीमारी हो गई है। तो ये बताना वो भूल गए थे कि वो, वो एलजेपी के लिए इस बात को कह रहे हैं या वो इस बात को जो है अकाली दल के लिए कह रहे हैं या इस बात को जो है वो भारतीय जनता पार्टी के लिए, ये कहना भूल गए थे। लेकिन उसको लोगों ने अर्थ लगा लिया कि शायद वो आरजेडी आरजेडी के लिए कह रहे हैं या लालू प्रसाद यादव के लिए कह रहे हैं। तो इसके बाद जो था वो सब तैयारियां थी एक तरीके से कहा जाए वो पूरी हो गई थी और फिर वहीं से पटकथा जो है वो लिख दी गई कि अब नीतीश कुमार अगर जो है कोई गड़बड़ करते हैं तो उनको जो है फिर इस बार ठीक कर दिया जाएगा।
जी। जी जी। जी।
नीतीश कुमार मैं फिर कहूँगा कि बहुत होशियार बनने के चक्कर में जो है वो गच्चा इस बार खा गए हैं और अपनी ज़िंदगी भर की जो राजनीति की कमाई थी मुझे लगता है कि वो नीतीश कुमार ने ख़त्म कर ली है।
जी।
आंचल जी।
जी अमलेंदु जी, और सियासी हलचल तेज है और इसी बीच खबर यह आ रही है कि congress ने भी बड़ा कदम उठा दिया है। बिहार की राजनीति को लेकर congress ने बड़ा कदम उठाया है और congress एक्शन मोड में नजर आ रही है। congress ने भी भूपेश बघेल को पर्यवेक्षक नियुक्त कर दिया है। तो आप देखिए किस तरीके से बिहार का पर्यवेक्षक भूपेश बघेल को बनाया गया है। तो सारी पार्टियां जो है वो बिहार में सक्रिय मोड में नजर आ रही हैं। लगातार बयानबाजी हो रही थी और अब बयानबाजी का दौर जो है वो खत्म हुआ है और उसके बाद बड़ी रणनीति पर चर्चा हो रही है। सारी पार्टियां जो है वो बैठक करके अब एक बड़ा डिसीजन जो है वो लिया जा सकता है और डिसीजन जो है वो bjp की तरफ से भी लिया जा रहा है और Lalu Yadav की तरफ से भी लिया जा रहा है। बार बार हम ये आपको बता रहे हैं कि कुछ ही घंटों में स्थिति साफ हो जाएगी, लेकिन इस वक्त खबर यह है कि congress ने भी बड़ा दांव चल दिया है। congress की तरफ से भी बड़ा कदम उठाया गया है और भूपेश बघेल को पर्यवेक्षक बनाया गया है। कमलेंदु जी, ये बड़ा कदम जो congress ने उठाया है, क्या आपको लगता है कुछ बड़ा जल्दी होने जा रहा है और इसीलिए congress ने भी एक तरीके से Lalu Yadav से बताया जा रहा है कि मल्लिकार्जुन खड़गे ने बातचीत की है और Lalu Yadav ने उन्हें आश्वासन दिया है कि सब कुछ ठीक है, यहाँ पर किसी भी तरीके से कोई गड़बड़ी जो है वो नजर नहीं आ रही है। लेकिन congress की तरफ से भूपेश बघेल को जो पर्यवेक्षक नियुक्त किया गया है, क्या भारत जोड़ो न्याय यात्रा को लेकर है या जो ये सियासी संग्राम मचा हुआ है इसको देखते हुए?
देखिए, घोषणा तो हालांकि congress ने ये की है कि वो उनको बिहार का जो है वो भारत जोड़ो न्याय यात्रा के लिए प्रभारी बनाया गया है, लेकिन भूपेश बघेल का बिहार का प्रभारी बनाए जाने का आप समीकरण समझिए।
जी।
भूपेश बघेल उसी जाति से आते हैं जिस जाति के नीतीश कुमार हैं, तो यानी कि अब congress ने जो है वहाँ भी प्लान बी पे congress ने भी काम शुरू कर दिया है और नीतीश कुमार को एक तरीके से कहा जाए सबक सिखाने के लिए वहाँ भूपेश बघेल को भेजा गया है कि भूपेश बघेल जो है वहाँ जाएं और नीतीश कुमार को एक तरीके से सबक सिखाएं। तो वो गए तो हैं, मतलब घोषणा तो की गई है कि वो भारत जोड़ो न्याय यात्रा जो है उसके प्रभारी बनाए गए हैं, लेकिन कुल मिलाकर के बिहार में जो इस समय समीकरण चल रहे हैं, जो इस समय राजनीति हो रही है, उसको लेकर के जो है इस समय वो जो है वो भूपेश बघेल वहाँ प्रभारी बन के गए हैं। और किस तरीके से वहाँ आप काम करते हैं भूपेश बघेल, ये देखना होगा किस तरीके से भूपेश बघेल वहाँ काम करते हैं congress के लिए, आरजेडी के लिए और यात्रा के लिए। लेकिन इंडिया गठबंधन जो है मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा इस समय खुश है एक तरीके से नीतीश कुमार के जाने से। आ, सोशल मीडिया पे एक बड़े पत्रकार हैं, उन्होंने लिखा कि अब जो इंडिया गठबंधन को अपनी विश्वसनीयता बनाने के लिए अब जरूरी है कि नीतीश कुमार को भारतीय जनता पार्टी में भेजा जाए। यानी कि अब ये बात होने लगी कि अब लोग कह रहे हैं कि इंडिया गठबंधन की विश्वसनीयता बनाए बनानी है तो अब नीतीश कुमार को बाहर करना, भारतीय जनता पार्टी के साथ भेजना जरूरी है। और नीतीश कुमार अगर इधर रहते हैं इंडिया गठबंधन में तो इंडिया गठबंधन की विश्वसनीयता जो है वो खत्म होगी। उधर जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के समर्थक जो हैं वो नीतीश कुमार को लेकर के टिप्पणी कर रहे हैं कि अगर भारतीय जनता पार्टी ने नीतीश कुमार को इस बार साथ लिया तो फिर हम भारतीय जनता पार्टी को वोट नहीं देंगे।
जी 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 जी
तो इससे इससे अच्छे तरीके से समझा जा सकता है कि कुल मिलाकर के छवि जो है वो नीतीश कुमार की किस तरीके से खराब हुई है।
जी जी अमलेंदु जी, इस वक्त बड़ी खबर आ रही है, congress का भी बड़ा बयान आ गया है।
चलिए
जो कुछ भी बिहार में चल रहा है उस पर congress के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने बयान दिया है। मल्लिकार्जुन खड़गे ने नीतीश कुमार को लेकर बयान दिया है। नीतीश कुमार को लेकर मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा है कि नीतीश कुमार से बातचीत करने की कोशिश की जा रही है।
दो से तीन बार उन्हें प्रयास किया गया बातचीत के लिए, उनसे फोन पर बातचीत करने के लिए उन्हें फोन मिलाया गया, लेकिन उन्होंने संपर्क नहीं किया। यह मल्लिकार्जुन खड़गे का इस वक्त का सबसे बड़ा बयान है। अमलेंदु जी, इससे पहले बयान यह आया था और बताया यह जा रहा था, हालांकि सूत्रों के हवाले से यह खबरें चल रही थी और मीडिया में ये खबरें जो है वो छाई हुई हैं। बताया जा रहा था कि जेडीयू की तरफ से जो है वो कहीं ना कहीं ये बताया जा रहा है कि नीतीश कुमार जो है वो इस वक्त वेट एंड वॉच की स्थिति में है, लेकिन इसीलिए जब ये स्थिति बताई गई और जो इस तरीके से खबरें आई उसके बाद आरजेडी ने भी उनसे संपर्क साधने की कोशिश की। Lalu Yadav ने उन्हें फोन मिलाया था और बताया जा रहा है कि चार से पांच बार उन्हें फोन मिलाया गया, बात करने की कोशिश की गई कि अगर सब कुछ ठीक है और जेडीयू ये दावा कर रही है कि वेट एंड वॉच की स्थिति में है, अगर वो इंतजार कर रहे हैं तो किस बात का फिर इंतजार है, सब कुछ ठीक है। लेकिन उसके बाद भी उन्होंने फोन नहीं उठाया और अब congress का बड़ा बयान सामने आ रहा है। मल्लिकार्जुन खड़गे ये कह रहे हैं कि हमने भी बात करने की कोशिश की लेकिन उन्होंने बातचीत नहीं की है।
देखिए, मुझे लगता है कि congress ने और ख़ासतौर से मल्लिकार्जुन खड़गे ने ये बयान देकर के जो नीति जो नीतीश कुमार एक निकलने का रास्ता ढूंढ रहे थे और congress के आरोप का congress के ऊपर आरोप लगा करके निकलना चाहते थे, जैसे केसी त्यागी कह रहे थे कि ये उसके अड़िए रवैये की वजह से जो हो रहा है, तो congress ने स्पष्ट कर दिया कि मतलब हमने तो नीतीश कुमार से संपर्क करने की कोशिश की, नीतीश कुमार जो है फ़ोन नहीं उठा रहे हैं।
जी जी
तो ये तो मल्लिकार्जुन खड़गे का ये देखिए स्पष्ट बयान आ गया। और जो मीडिया में जो खबरें चल रही थी सूत्रों के हवाले से कि लालू प्रसाद यादव ने पांच बार जो था वो नीतीश कुमार को फ़ोन किया और नीतीश कुमार ने फ़ोन नहीं उठाया, अब वो किया या नहीं किया हमें नहीं मालूम, लेकिन जिस तरह की खबरें हैं इसका मतलब कि आरजेडी ने भी अपनी तरफ से ये कोई कोई कसर नहीं छोड़ी कि नीतीश कुमार किसी भी तरीके का कोई बहाना बना के जो है वो कोई आरोप जो है वो इंडिया गठबंधन के ऊपर लगा पाए कि वो साहब इस वजह से भारतीय जनता पार्टी के साथ गए। तो कुल मिलाकर के जो चीज़ें अब सामने आ रही हैं वो उसमें यह है कि नीतीश कुमार को एक तरीके से कहा जाए इंडिया गठबंधन हर तरीके से अब बेनकाब करने की रणनीति पर काम करना शुरू कर दिया है और वो नीतीश को बेनकाब जब करेगी तो जाहिर बात है नीतीश की लोकप्रियता कम होगी, कम क्या होगी, ख़त्म होगी एक तरीके से, उनकी छवि उनकी छवि खराब होगी और इसका फ़ायदा जो है वो इंडिया गठबंधन को ही जाकर के मिलेगा।
जी
चूँकि नीतीश कुमार की सरकार से जिस तरीके से इंडिया गठबंधन ने जो काम कराए उन कामों को लेकर के अब लोग जो है वो बातें कर रहे हैं। लोग कह रहे हैं कि जातिगत जनगणना जो थी वो भारतीय जनता पार्टी तो नहीं चाहती थी, भारतीय जनता पार्टी तो उसके खिलाफ थी, भारतीय जनता पार्टी ने इस जातिगत जनगणना को फर्जी बता दिया था। इसी तरीके से नौकरियों को लेकर किया कि भाई चार लाख से ज़्यादा नौकरियां जो है वो अब तक दी जा चुकी हैं, तेजस्वी के दबाव में सब जो किया गया कि अकेले शिक्षा विभाग में ही जो दो लाख पंद्रह हज़ार के आसपास नौकरियाँ जो दी गई, सिर्फ एक विभाग में जो थी दो लाख पंद्रह हज़ार के आसपास नौकरियाँ होती वो वो दी गई। तो ये सारी चीज़ें जिस तरीके से हुई और जिस तरीके से सरकार ने काम किया, अब सोशल मीडिया पे एक जो है वो जुमला जो है वो जुमला ही उसे कहा जाएगा, एक वो वायरल हो रहा है तो लोग ट्विटर पे लिख रहे हैं कि जब चाचा को काम करना होता है तो आरजेडी के साथ आ जाते हैं और चिलम फूकना होता है तो भाजपा के साथ चले जाते हैं।
जी।
अब ये किसी ने लिखा उस पर ट्विटर पे और उसको लोगों ने ज़बरदस्त तरीके से शेयर किया, वो वायरल होने लग गया। तो इस तरीके की चीज़ें जो सब सामने आ रही हैं, जो जनता के रिएक्शन आ रहे हैं, महत्वपूर्ण बात ये नहीं है कि मल्लिकार्जुन खड़गे नीतीश कुमार के बारे में क्या सोचते हैं या नीतीश कुमार के बारे में लालू प्रसाद यादव क्या सोचते हैं या अखिलेश यादव क्या सोचते हैं।
जी।
महत्वपूर्ण बात यह है कि जनता जो है बिहार की वो नीतीश कुमार के बारे में अब क्या सोच रही है। नीतीश कुमार जिस तरीके से बार बार जो है पाला बदलने की हरकतें करते हैं और जिस तरीके से जो एक तरीके से कहा जाए कि उनकी जो आ, कोई वैचारिक प्रतिबद्धता जो है वो नहीं रह जाती है, उसके बाद अब नीतीश कुमार आखिरी समय जब पिछले विधानसभा चुनाव में उन्होंने घोषणा कर दी थी कि उनका आखिरी चुनाव है वो, फिर बाद में कहा था कि मैंने ऐसा नहीं कहा था कि आखिरी चुनाव, लेकिन कह दिया था उनकी आखिरी चुनाव है। तो कुल मिलाकर के अब जो चीज़ें जिस तरीके से सब सामने आ रही हैं उसमें नीतीश कुमार की छवि बहुत ज़्यादा खराब हो रही है और नीतीश कुमार होशियार बनने के चक्कर में जो है एक तरीके से कहा जाए कि वो अपने हाथ से जो है वो
जी जी अमलेंदु जी अमलेंदु जी, इस वक्त बड़ा बयान जो है वो सांसद अहमद अश, अशफाक का आ रहा है और उनके बयान से ये बताया जा रहा है कि अब बुरी तरीके से जो है बिहार में एक जो नीतीश कुमार को लेकर कयास लगाए जा रहे थे, गठबंधन को लेकर जो कयास लगाए जा रहे थे, अब वो गठबंधन टूट चुका है।
अवसर जो है वो गंवा चुके हैं।
और आरजेडी से राज्यसभा सांसद का बयान यह है कि अब टूट चुका है जेडीयू से आरजेडी का रिश्ता, नीतीश को माफ नहीं करेंगे नहीं करेगी बिहार की जनता। ये जो बयान उनका आया है, अब इसे बताया जा रहा है कि गठबंधन टूट गया है और अब जल्द ही वहां पर नई सरकार बन सकती है और इसके लिए दोनों bjp और Lalu Yadav दोनों दोनों जो है वो खेला करने की तैयारी में है।
हाँ, निश्चित तौर पर देखिए, ये तो हम लोग शुरू से ही बात कर रहे हैं कि भाई ये तो लगभग तय हो चुका है कि ये गठबंधन अब नहीं रहा।
जी।
मतलब जिस तरीके से अब केसी त्यागी ने आकर के बातें की और जिस तरीके से सब सूचना या जिस तरीके से सब खबरें चल रही थी, उससे एक चीज़ तो साफ हो गया था कि अब ये गठबंधन जो है वो मतलब रहा नहीं। मतलब आरजेडी की तरफ से और congress की तरफ से आखिरी समय तक ये एक तरीके से प्रयास किया गया, ये, ये वो प्रयास भी क्या था, बल्कि वो नीतीश कुमार की छवि जो थी मतलब वो जनता के सामने लाने का एक प्रयास था कि देखो ये आदमी किस तरीके से गड़बड़ कर सकता है। मतलब उन्होंने अपनी अपने ऊपर कोई चीज़ नहीं रखी है, ना आरजेडी ने ना congress ने, सब कुछ जो नीतीश कुमार के ऊपर ही एक तरीके से डाल दिया है। तो अब नीतीश कुमार किस तरीके से अब जाते हैं और क्या बहाने बनाते हैं और इस्तीफा देने के बाद क्या जो है वो बात कहते हैं आकर के, अब ये देखना होगा कि पहले पिछली पहले जब उन्होंने इस्तीफा दिया, अब उनका भी बयान वो वायरल हो रहा है कि मर जाएंगे लेकिन भारतीय जनता पार्टी के साथ नहीं जाएंगे।
जी। जी।
तो अब देखना यह है कि नीतीश कुमार अब मरते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के साथ जाते हैं, क्या करते हैं। अब ये उनके बयान जो है उसी के आधार पर लोग जब तय करेंगे कुल मिलाकर के। उधर अब बयान जो है वो प्रधानमंत्री मोदी का भी जो है वायरल हो रहा है कि साहब वो नीतीश कुमार का डीएनए जो है वो क्या है, विश्वासघात का डीएनए कुछ इस तरीके का जो बयान दिया था वो सब अब वायरल हो रहा है।
जी।
तो अब ये सारी चीज़ें खैर वायरल होती रहती हैं, चूँकि राजनीति में बहुत सी चीज़ें इधर उधर होती रहती हैं, लेकिन इतनी जल्दी जल्दी और इस तरीके से होती हो ऐसा जो था वो देखने में नहीं आया कुल मिलाकर के अभी तक जो है। अब वो मुझे लगता है कि भजन लाल के बाद जो है, मतलब हरियाणा के जो पूर्व मुख्यमंत्री भजन लाल हुआ करते थे, उनके बाद नीतीश कुमार जो है वो इस तरीके से पाला बदलने के बड़े माहिर खिलाड़ी के रूप में जाने जाएंगे। तो ये आयाराम गयाराम जो कहा जाता था वो आयाराम गयाराम को जो हो सकता है अब नीतीश कुमार के तरीके से वो निरूपित किया जाए। यहाँ चलिए
जी जी अमलेंदु जी, और अभी हम जीतन राम मांझी की बातचीत कर रहे थे और बता रहे थे कि Lalu Yadav ने उनसे संपर्क साधा था और सबसे पहले डिप्टी सीएम का जो है वो ऑफर दिया गया था, उसके बाद बताया गया कि सीएम पद का भी ऑफर उन्हें दिया गया। हालांकि ये जो खबरें हैं वो मीडिया से आ रही थी, लेकिन इसी बीच खबर ये है कि जीतन राम जीतन राम मांझी ने अपने विधायकों को शाम सात बजे बैठक के लिए बुला लिया है।
अब शाम सात बजे बैठक के लिए अगर बुला लिया है जीतन राम मांझी ने तो अब वो क्यों बुलाया है ये तो समझा जा रहा है कि जीतन राम मांझी ने क्यों बुलाया है, तो वो अपने विधायकों से बातचीत करेंगे। और मुझे लगता है कि जीतन राम मांझी जो है वो भारतीय जनता पार्टी के साथ नहीं जाएंगे। नीतीश कुमार अगर भारतीय जनता पार्टी के साथ जाते हैं, मतलब जिस जिस खेमे में नीतीश होंगे उस खेमे में जीतन राम मांझी नहीं होंगे। एक म्यान में दो तलवारें वाली स्थिति नहीं होगी। तो जीतन राम मांझी हो सकता है कि कुछ बार्गेनिंग और ज़्यादा करना चाहते हो आरजेडी के साथ में, ये तो हो सकता है, लेकिन वो नीतीश के खेमे के साथ जो है कुल मिलाकर के नहीं जाएंगे। और यही भारतीय जनता पार्टी और नीतीश की परेशानी जो है वो एक तरीके से बढ़ने वाली है।
जी। जी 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 अमलेंदु जी, और खबर यह आई कि आरजेडी के कोटे से जितने भी मंत्री हैं उन्होंने अपनी सरकारी गाड़ी जो है वो वापस कर दी है और उसके बाद जब बैठक के लिए वो तेजस्वी यादव के पास पहुंचे तो अपनी अपनी गाड़ियों से वो पहुंचे। और खबर यह भी है कि नीतीश कुमार अब इस्तीफा पेश करने वाले हैं जल्द ही।
हाँ, तो नीतीश कुमार, अब यही जो खबरें आई थी तो नीतीश कुमार का इस्तीफा पेश करने वाले हैं और आरजेडी के मंत्रियों ने कर दिया है, तो इसका मतलब कि आरजेडी अपने एक दूसरे प्लान बी पे काम कर चुकी है, वरना भी वो एक संकट जो था वो नीतीश कुमार के लिए खड़ा करती कि या तो नीतीश कुमार पहले आरजेडी के मंत्रियों को बर्खास्त करते, पहले गवर्नर के पास जाते बर्खास्त करने का लेकर के, फिर उसके बाद दोबारा आ जाते अपना इस्तीफा देने के लिए कि मंत्रिमंडल की बैठक हुई, कैबिनेट ने कैबिनेट ने पास किया कि हम इस्तीफा देने जा रहे हैं, या जाकर के सीधा इस्तीफा दे देते।
जी
तो अब अगर वो जाके सीधा इस्तीफा देते नीतीश कुमार तो उसमें बहुत सी जो थे कानूनी दांव पेच होते। अब अगर आरजेडी के मंत्रियों ने एक तरीके से अपना छोड़ दिया है तो नीतीश कुमार आप सीधा जाकर के इस्तीफा देंगे, फिर विधानसभा भंग करने वाली चीज़ें नहीं होंगी एक तरीके से कहा जाए तो। यानी कि अब सरकार बनाने की तैयारी होगी, वो चाहे भारतीय जनता पार्टी करे या आरजेडी करे। लेकिन जो मेरे पास सूचना है वो ये है कि आरजेडी की तैयारियाँ वहाँ सरकार बनाने की पूरी हैं और बस वो नीतीश के इस्तीफे का इंतजार कर रहे हैं। जैसे ही नीतीश का इस्तीफा गवर्नर के पास पहुंचता है या गवर्नर से मिलने का नीतीश समय मांगते हैं, ठीक उसी समय आरजेडी गवर्नर से समय मांगेगी और सरकार बनाने का दावा पेश कर देगी और अपने विधायकों की परेड भी करा सकती है। चलिए
जी जी, और खबरें ये हैं कि जल्द ही जो है कुछ बड़ा फैसला लिया जा सकता है और जल्द ही स्थिति जो है वो क्लियर हो जाएगी। लेकिन अभी जो स्थिति है और जिस तरीके से बैठकों बैठकें चली और उसके बाद बताया जा रहा है अब एक बड़ी रणनीति जो है वो बनाई जा रही है। और congress और आरजेडी ने अमलेंदु जी लगातार नीतीश कुमार से संपर्क साधने की कोशिश की और बातचीत करने की कोशिश की कि जो कुछ भी खबरें चल रही है, जिस तरीके से कल तक जो नेता जेडीयू के कुछ और कह रहे थे, केसी त्यागी जैसे नेता आज कुछ और कह रहे हैं, तो जो भी खबरें चल रही हैं उस पर स्थिति साफ करनी चाहिए। अगर नीतीश कुमार bjp के साथ जा रहे हैं तो सामने आकर उन्हें बयान देना चाहिए। ऐसे में क्या नीतीश कुमार फंसे हुए हैं और उन्हें समझ में नहीं आ रहा है कि bjp के साथ जाए या bjp ने उन्हें होल्ड पर डाल दिया है? क्योंकि bjp को बताया जा रहा है कि जिस जितना पहले नुकसान हो रहा था उससे कहीं ज्यादा नुकसान अब हो रहा है। उनके कार्यकर्ता जो हैं वो किस तरीके से बगावत कर रहे हैं और लगातार सोशल मीडिया पर अगर आप देखेंगे तो आजकल जो छोटे छोटे यूट्यूबर्स हैं वो किस तरीके से जाकर उनसे सवाल पूछते हैं कार्यकर्ताओं से कि इस तरीके से बड़ा डेवलपमेंट होने जा रहा है और नीतीश कुमार bjp के साथ जा रहे हैं। ऐसे में वो जो उनके कार्यकर्ता है, जो नेता है, वो इस साफ तौर पर कह रहे हैं कि अभी तक bjp ये कहती आई है कि जो कुछ भी Bihar में चल रहा है वो सही नहीं है और ध्रुवीकरण की जो राजनीति bjp कर रही थी और बताया जा रहा था कि यहां पर जो है वो तमाम जो मुगल काल और जो बातें bjp की तरफ से कही जाती थी, गिरिराज सिंह के भी बहुत सारे बयान आए हैं, आपने देखा झटका और हलाल को लेकर, तो इस तरीके की बातें की जा रही थी। आज तक आप उसी नीतीश कुमार को लेकर इस तरीके से बयानबाजी कर रहे थे और उन्हें ये कह रहे थे कि यहाँ जंगल राज चल रहा है। आज अगर वो नीतीश कुमार आपके साथ आते हैं तो आप ध्रुवीकरण की राजनीति करेंगे तो कहीं ना कहीं सवाल तो खड़ा ही होगा। और बताया तो ये भी जा रहा है bjp के जो कार्यकर्ता है कि राम मंदिर का जो मुद्दा है वो उठ रहा था और यहां पर bjp को अब उससे ज्यादा नुकसान होने वाला है अगर नीतीश कुमार उनके साथ आते हैं।
देखिए, बात यही है और इसीलिए भारतीय जनता पार्टी ने मुझे लगता है कि नीतीश कुमार के साथ कोई खेल किया है निश्चित तौर पे, जो जो खबरें जिस तरीके की चल रही हैं, तो नीतीश कुमार के साथ अगर भारतीय जनता पार्टी ने कोई खेल किया है तो ये अब नीतीश कुमार को एक तरीके आया मझधार में ला करके भारतीय जनता पार्टी छोड़ देगी अगर नीतीश कुमार से इस्तीफा लेने के बाद उनको समर्थन नहीं देती है तो। इस ये भी हो सकता है, लेकिन ये भी हो सकता है कि भाई उनके लिए प्रयास करें कि भाई चुनाव में जाना है, लोकसभा चुनाव है, लोकसभा चुनाव तक जो है किसी तरीके से बर्दाश्त करे उनको नीतीश कुमार को, और फिर लोकसभा चुनाव के बाद जो है फिर नीतीश कुमार के साथ कोई खेल कर दे, ये भी हो सकता है। लेकिन कुल मिलाकर के ये खेल करने की भारतीय जनता पार्टी को अवसर मिलेगा कि नहीं मिलेगा, अहम बात यह है। अगर नीतीश कुमार के विधायक नीतीश कुमार के साथ एकजुट होंगे तभी तो ये मौका मिलेगा भारतीय जनता पार्टी को खेल करने का। लेकिन अगर नीतीश कुमार के विधायक आरजेडी के साथ चले गए हैं तो भारतीय जनता पार्टी कैसे खेल कर पाएगी?
हम्म।
क्योंकि फिर समीकरण भारतीय जनता पार्टी और नीतीश कुमार के पक्ष में नहीं है। अभी भी जो समीकरण है उसमें केवल दो सीट जो है वो चाहिए आरजेडी को केवल, और उसके बाद उनका बहुमत हो जाता है। तो ये जिस तरीके की चीज़ें हैं तो मुझे लगता है कि ये अब नीतीश कुमार को जो है भारतीय जनता पार्टी ने एक तरीके से कहा जाए कि ख़त्म कर दिया है बिल्कुल एकदम, और नीतीश कुमार जो है वो एकदम गच्चा खा गए हैं और इसलिए जो है वो सामने भी अभी आकर कोई बातचीत नहीं करना। हालांकि ये रणनीति के तहत भी हो सकता है कि अभी इंडिया गठबंधन के लोग भी संशय में रहे कि शायद वो नीतीश कुमार जो है वो bjp के साथ नहीं गए हैं और इंडिया गठबंधन में ही हैं और आखिरी टाइम पर जाकर के वो जिस तरीके से करते हैं वो छल।
जी।
लेकिन जो महत्वपूर्ण बात है वो ये है आंचल जी कि इस बार नीतीश कुमार को पाला बदलने में काफ़ी देर लग रही है।
जी। हम्म।
अभी तक जो जिस तरीके से नीतीश कुमार पाला बदलते रहे हैं तो मालूम पड़ता है कि चटमंगनी पटबिया वाली बात जो नीतीश कुमार करते रहे कि इधर उन्होंने पाला बदला और दूसरी तरफ जाकर के तुरंत खड़े हो गए। अब जो है वो लंबे समय समय हो गया और नीतीश कुमार के मुंह से कुछ नहीं निकल रहा है और पाला बदलने में उनको बहुत ज़्यादा देर हो रही है। तो ये एक तरीके से कहा जाए जो नीतीश कुमार जो जितने चतुर बनते हैं उस चतुराई की जो है वो एक तरीके से कहा वो पोल जो है वो खुल रही है, वो चतुराई नीतीश कुमार की काम नहीं आ रही है। आप इसको इस तरीके से देख सकती हैं, इसको इस तरीके से समझ सकती हैं कि नीतीश कुमार की चतुराई जो है वो काम में आने वाली शायद नहीं है, इसीलिए नीतीश कुमार को पाला बदलने में और पाला बदलने की घोषणा करने में इतनी देर लग रही है।
जी। जी अमलेंदु जी, और एक तरफ बिहार में सियासी संग्राम मचा हुआ है, दूसरी तरफ उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव ने भी ये ऐलान कर दिया है कि congress के साथ उनका गठबंधन और भी मजबूत हो रहा है और सीटों की भी उन्होंने चर्चा कर दी है कि 11 सीटें congress जो है उसे मिल रही हैं और उत्तर प्रदेश में 11 सीटों पर congress चुनाव लड़ने जा रही है लोकसभा का। लेकिन इसी बीच अरविंद केजरीवाल का भी एक बड़ा बयान आ गया है जो कि इंडिया गठबंधन के ही एक दल है और उसका हिस्सा है। उनका यह कहना है कि सात विधायकों को 25-25 करोड़ रुपए देकर तोड़ने की कोशिश की गई है। तो क्या खेल इधर भी हो रहा है? bjp आखिर क्यों घबराई हुई है? bjp को किस बात का डर है कि लोकसभा चुनाव से पहले वो पार्टियों को तोड़ रही है? महाराष्ट्र में वही हुआ और अब बिहार में जो कुछ भी हो रहा है उसके बाद दिल्ली में अरविंद केजरीवाल भी बड़ा दावा कर रहे हैं।
देखिए, निश्चित तौर पर भारतीय जनता पार्टी बहुत ज़्यादा घबराई हुई है और ये जिस तरीके के देश भर से सूचनाएं हैं उसमें साफ है कि भारतीय जनता पार्टी की 2024 में सरकार नहीं बनने जा रही है, इंडिया गठबंधन अगर एकजुट रहता है तो। तो इसलिए भारतीय जनता पार्टी की परेशानी बढ़ रही है। भारतीय जनता पार्टी इस चीज़ को अच्छे तरीके से समझ रही है। इसलिए सभी राज्यों में देखिए, चुनाव से पहले पहले भारतीय जनता पार्टी हर राज्य में कुछ ना कुछ इस तरीके की तोड़फोड़ करने की कोशिशें करेगी। अब अरविंद केजरीवाल ने आज सुबह जिस तरीके से आरोप लगाया और उनकी जो मुख्य प्रवक्ता हैं एक तरीके से कहा जाए, जो आतिशी जो मंत्री भी हैं, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस सुबह ही उन्होंने भी ये आरोप लगाया कि 21 विधायकों से जो है वो भारतीय जनता पार्टी ने संपर्क किया, उन्होंने ये आरोप लगाया। अब अब किया नहीं किया ये तो आतिशी जाने और भारतीय जनता पार्टी जाने, हम इसमें कुछ नहीं कह सकते। क्योंकि उनके आरोप जो है वो ये है कि इक्कीस विधायकों के साथ संपर्क किया और सात विधायकों को तो पैसा देने की उन्होंने कोशिश की और पैसा उन विधायकों ने नहीं लिया और आकर के उन्होंने बता दिया। वो उनका दावा ये था आतिशी का कि उसकी रिकॉर्डिंग मौजूद है कि भारतीय जनता पार्टी ने उनके साथ संपर्क किया और पैसा देने की कोशिश की।
जी।
तो अगर रिकॉर्डिंग मौजूद है इतने दावे के साथ अगर आतिशी ये बात कह रही हैं तो इसका मतलब कि कुछ ना कुछ तो प्रयास किए होंगे। तो भारतीय जनता पार्टी हर तरीके से यही प्रयास कर रही है, चूंकि उसे लग रहा है कि इंडिया गठबंधन एकजुट रहता है तो 60 प्रतिशत वोट जो है वो इंडिया गठबंधन के पास है अभी 2019 की लोकसभा चुनाव के हिसाब से।
हम्म।
तो ये गठबंधन अगर एकजुट होकर के लड़ता है, जबकि पहले सब अलग अलग लड़े थे, तो फिर ये भारतीय जनता पार्टी के लिए कड़ी चुनौती होगा और भारतीय जनता पार्टी हिंदी राज्यों की एक छोटी सी के एक हिस्से में पार्टी बन के रह जाएगी। तो ये भारतीय जनता पार्टी को सामने दिक्कतें आ रही है, तो इसलिए अब वहाँ भी काम किया जा रहा है।
जी।
झारखंड में हेमंत सोरेन को जो है बार बार ईडी के नोटिस भेजे जा रहे हैं, केजरीवाल को भेजे जा रहे हैं, बिहार में नीतीश कुमार को साथ लेने का काम कर ही दिया गया है, बंगाल में ममता बनर्जी के भतीजे जो हैं उनको ईडी के द्वारा बुलाया जाता है, महाराष्ट्र में उनके पौत्र जो हैं शरद पवार के, रोहित पवार, उनके यहाँ ईडी की छापेमारी सब होती है। तो इस तरीके की सब चीज़ें जो जो सब हो रही हैं, तो ये इंडिया गठबंधन के लोगों को एक तरीके से डिमोरलाइज करने की और घेरने की कोशिशें हो रही हैं ताकि लोग घबरा करके जो है वो गठबंधन को तोड़ दें। लेकिन जिस तरीके से मजबूती के साथ गठबंधन अभी तक एकजुट है और सीट शेयरिंग को लेकर के उनके बीच जो दिक्कतें हैं वो सब सॉर्ट आउट की जा रही हैं। उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा दिक्कतें थी, वहाँ सॉर्ट आउट हो गई एक तरीके से। अखिलेश यादव का जो ट्वीट है वो बताता है कि सॉर्ट आउट हो गया है। तो ये सब मिलाकर के जो चीज़ें हैं वो मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी को परेशान कर रही हैं। इसीलिए भारतीय जनता पार्टी इस तरीके की अब चीज़ें जो कर रही है, जगह जगह ऑपरेशन लोटस चलाने की कोशिशें होंगी लोकसभा चुनाव आने से पहले पहले। अब उसमें कितना कामयाब होती है नहीं होती है वो एक अलग का मसला है, कहाँ कामयाब होती है नहीं होती है। दिल्ली में कामयाब नहीं हो पाई, उन्होंने चलाने की कोशिश की, जैसा कि आतिशी कह रही हैं, अरविंद केजरीवाल दावा कर रहे हैं कि वो कामयाब नहीं हुए, उसमें उनका भंडाफोड़ हो गया एक तरीके से।
जी।
तो ये लेकिन भारतीय जनता पार्टी ऐसा प्रयास करना बंद कर देगी ऐसा नहीं है।
जी जी।
भाई इक्कीस विधायकों से जिनसे संपर्क किया भारतीय जनता पार्टी ने, उन्होंने इक्कीस विधायकों ने आके बता दिया, हो सकता है वो उन इक्कीस विधायकों के अलावा अब और किसी और से संपर्क करे। तो ये मतलब भारतीय जनता पार्टी ये काम करती रहेगी एक तरीके से। यहाँ चलिए
जी जी अमलेंदु जी, और अभी हमने आपको बताया कि जीतन राम मांझी से जो है वो bjp संपर्क साधने की कोशिश कर रही है, संपर्क साधने की कोशिश नहीं कर रही बल्कि उन्हें साधने की कोशिश कर रही है। और उनके घर पर जो प्रदेश अध्यक्ष हैं bjp के वो भी पहुंचे सम्राट चौधरी, और मुलाकात की और उनसे बातचीत की। तो शायद प्रस्ताव जो है वो bjp की तरफ से भी जीतन राम मांझी को दिया जा रहा है, लेकिन उससे पहले Lalu Yadav ने भी उनसे बातचीत की थी और उसके बाद खबर ये आई, बताई जा रहा है कि सीएम पद की जो एक बात है वो भी चल रही है और वो भी ऑफर ऑफर किया जा रहा है जीतन राम मांझी को। और इसी के साथ खबर यह आ रही है कि अब congress भी जुट गई है जीतन राम मांझी को मनाने में।
देखिए, अब अगर congress भी जुट गई है तो उसके परिणाम फिर दूसरे हो सकते हैं, क्योंकि वहाँ अब परिस्थितियाँ दूसरी होंगी। और जैसा मैंने पहले भी कहा कि जो कुल मिलाकर परिस्थितियाँ हैं, जीतन राम मांझी उन परिस्थितियों में नीतीश कुमार के साथ नहीं जाएंगे, क्योंकि नीतीश कुमार ने जीतन राम मांझी को जिस तरीके से बेइज्जत किया, बाकायदा नाम लेकर उनकी जाति को एक तरीके से टारगेट करके जिस तरीके से बेइज्जत किया, इतने अपमान के बाद अगर जीतन राम मांझी नीतीश कुमार के साथ जाते हैं तो फिर जीतन राम मांझी का कोई सम्मान नहीं है, फिर ये समझा जाएगा। तो यही संकट जो है उन जीतन राम मांझी के सामने आ रहा है और जीतन राम मांझी इसीलिए जो है वो नीतीश कुमार के साथ जाने से बच रहे हैं। और हालांकि उनका पहले बयान आया कि भाई भारतीय जनता पार्टी जो तय करेगी, amit shah जो तय करेंगे वो उसके साथ हम रहेंगे, लेकिन वो कितना साथ रहेंगे कितना साथ नहीं रहेंगे ये अब समय बताएगा जब नीतीश कुमार की आने की घोषणा हो जाएगी, नीतीश कुमार भारतीय जनता पार्टी के साथ आ रहे हैं, तब जीतन राम मांझी क्या कहते हैं ये देखा जाएगा। हो सकता है जीतन राम मांझी भी ये चाहते हो कि नीतीश कुमार से जो है अपने अपमान का बदला लें, और तब जो है वो अभी ये बातें कह रहे हो कि ठीक है amit shah जो कहेंगे उसको माना जाएगा, और जैसी ही घोषणा हो जाएगी नीतीश कुमार भारतीय जनता पार्टी के साथ आ रहे हैं, नीतीश कुमार उठ के आरजेडी के साथ चले जाए।
जी जी।
तो आरजेडी मतलब नीतीश नीतीश कुमार के साथ जीतन राम मांझी भी खेल करेंगे, मुझको ऐसा लगता है। भारतीय जनता पार्टी तो खेल कुछ ना कुछ कर ही रही है। जो जो मेरा जो एक तरीके से कहा जाए कि अंतर जो है वो मन कह रहा है कि नीतीश कुमार के साथ भारतीय जनता पार्टी वो खेल करने जा रही है। नीतीश बाबू को जो जितने चतुर बन रहे हैं ये थोड़ी देर में और जो है वो चतुर चतुराई उनकी जो है वो काम में आ जाएगी।
जी बिल्कुल, और कुछ ही घंटों में स्थिति साफ हो जाएगी कि क्या कुछ Bihar में चल रहा है। लेकिन उससे पहले जो भी दांव लगाए जा रहे हैं, चाहे वो bjp की तरफ से, चाहे आरजेडी की तरफ से या जेडीयू की तरफ से, हालांकि बताया ये जा रहा है कि अगर नीतीश कुमार bjp के साथ जाते हैं तो जेडीयू के कई विधायक जो हैं वो टूटकर Lalu Yadav के साथ जाएंगे। बताया तो ये भी जा रहा है कि 20 से ज्यादा विधायक जो हैं वो Lalu Yadav के संपर्क में हैं। ऐसे में Bihar में Lalu Yadav सरकार बना सकते हैं। बताया ये भी गया कि फ्लोर टेस्ट की मांग जो है वो उनके तरफ से की जा सकती है, सरकार बनाने का दावा Lalu Yadav की तरफ से पेश किया जा सकता है और यहां पर यही बड़ा गेम हो रहा है और Lalu Yadav ने पूरी तैयारी कर ली है। शायद इसीलिए नीतीश कुमार जो है वो अभी किसी तरीके से ना तो वो congress को कोई जवाब दे रहे हैं, ना ही आरजेडी को कोई जवाब दे रहे हैं और बातें उनकी जो है वो bjp के साथ चल रही हैं। चिराग पासवान ने भी जेपी नड्डा और amit shah से मुलाकात की और उसके बाद जब पत्रकारों ने उनसे सवाल पूछे, उन्होंने कहा कि अभी जो स्थिति बनी हुई है वो पॉजिटिव है गठबंधन को लेकर, यानी कि उन्हें भी ये समझाया गया है, उन्हें भी ये बताया गया है कि हमारी स्थिति ठीक नहीं है। जो bjp अभी दावा कर रही थी कि हम जो हमारा गठबंधन है एनडीए का वो 40 में से 40 सीटें जीतने के लिए सक्षम है, जो बार बार चिराग पासवान भी दोहरा रहे थे, अब उन्हें ये समझा दिया गया है, बता दिया गया है कि हम सक्षम नहीं है, स्थिति हमारी ठीक नहीं है और इसीलिए ये गठबंधन करना ही पड़ेगा। या तो नीतीश, जैसा कि अमलेंदु जी आप कह रहे थे कि नीतीश कुमार को कमजोर किया जाए और या फिर नीतीश कुमार को अपने पाले में लाया जाए ताकि इंडिया गठबंधन को कमजोर किया जा सके, लेकिन अब उसकी कार्ड जो है वो तो Lalu Yadav ने निकाल लिए, भले ही नीतीश कुमार जाएं लेकिन विधायकों की संख्या जो है वो अब उनके पास है। और कार्यकर्ता भी अगर देखा जाए तो जमीन स्तर पर जो पांच सालों में जिस तरीके से हम देखते आए हैं कि पहले bjp के साथ और फिर उसके बाद आरजेडी के साथ, अब फिर से bjp के साथ, तो कार्यकर्ता कहीं ना कहीं वो भी नाराज बताए जा रहे हैं।
हाँ नहीं, निश्चित तौर पर कार्यकर्ताओं में काफ़ी ज़्यादा नाराज़गी है और नीतीश कुमार जो है वो एक तो ये है कि आप तुरंत फैसला पर मतलब ले लेते हैं, कार्यकर्ताओं को आप अपने विश्वास में नहीं लेते हैं।
हम्म
तो अभी तक किसी कार्यकर्ता को भाई अगर केसी त्यागी भी कल शाम तक ये कह रहे थे कि यहाँ सब ठीक ठाक है और आज केसी त्यागी आकर अपना सुर बदल रहे हैं, तो इसका मतलब केसी त्यागी को भी कल शाम तक नहीं मालूम था कि नीतीश कुमार क्या खेल खेल करने जा रहे हैं।
जी
तो इस तरीके की जो चीज़ हो रही है तो इससे कार्यकर्ताओं में निराशा भी निश्चित तौर पर भरती है। और विधायक अगर चले गए हैं सब आरजेडी के साथ में और नीतीश कुमार के साथ कुछ नहीं बचा है, जिस जो सूचनाएं जिस तरीके की आ रही हैं उससे ऐसा लगता है कि नीतीश कुमार के सारे विधायक जो हैं वो आरजेडी के साथ चले गए हैं। तो अगर ये सूचनाएं ठीक है, सही हैं, तो अभी इसकी हम पुष्टि नहीं कर सकते हैं। जो सूचनाएं हैं वो सूचनाएं हैं, लेकिन ये सूचनाएं पक्की हैं कि आरजेडी ने प्लान बी पे काम कर लिया है और मजबूती के साथ वो नीतीश जैसे ही इस्तीफा देंगे तो वो कुछ ना कुछ खेल जो है वो लालू प्रसाद यादव बड़ा वहाँ करने जा रहे हैं Bihar में, इसकी तो पक्की सूचनाएं हैं। अब वो खेल क्या होता है ये थोड़ा समय जब आएगा, जब नीतीश कुमार इस्तीफा देंगे गवर्नर के पास जा कर के, तब मालूम पड़ेगा कि क्या खेल होता है। लेकिन नीतीश कुमार के कार्यकर्ताओं में भी नीतीश कुमार को लेकर के अब काफ़ी ज़्यादा रोष एक तरीके से है। और सुबह ही जैसे मैंने बताया कि उनका ललन सिंह का एक वो वीडियो वायरल हो रहा है, वो बयान दे रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी ने कैसे जो अब नीतीश कुमार का अपमान किया और नीतीश कुमार ने भारतीय जनता पार्टी को सबक सिखाने के लिए इंडिया गठबंधन बनाया, वो तमाम बातें सब जो है वो सब ललन सिंह कह रहे हैं। तो अब वो ललन सिंह भी नीतीश कुमार से मिल के ये बात कह रहे हैं या अलग से कह रहे हैं, ये पता नहीं क्या कह रहे हैं क्या नहीं कह रहे हैं, लेकिन बहरहाल कुल मिलाकर ये बहुत रहस्यमयी चरित्र जो है वो नीतीश कुमार बनकर के इस भारतीय राजनीति में उभरे हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। चलिए
जी जी अमलेंदु जी बिल्कुल ठीक कहा आपने। और अभी सबकी निगाहें टिकी हुई हैं कि बिहार से क्या कुछ बड़ी खबर आती है, क्योंकि अभी आपने देखा कि इससे पहले जो दौर चल रहा था वो बयानबाजी का चल रहा था, अभी सन्नाटा है और ये कहते हैं कि तूफान आने से पहले का ये सन्नाटा है।
निश्चित तौर पर तूफान तो आ रहा है और बिहार की राजनीति में प्याली में तूफान उठ रहा है। कल शाम को जिस तरीके से चाय पीने के लिए गए हैं गवर्नर के पास नीतीश कुमार और तेजस्वी की वहाँ कुर्सी लगी हुई थी, उसकी पर्ची को हटा करके फाड़ दिया, एक तरीके से कहा जाए अशोक चौधरी ने जो जेडीयू के मंत्री हैं उन्होंने, और ख़ुद जाकर के उस कुर्सी पर बैठ गए और तेजस्वी उस कार्यक्रम में नहीं पहुँचे। तो ये तो सब चीज़ है कि बिल्कुल तूफान तो है और जब तूफान आना आता है तो तूफान से पहले की शांति जो है वो आरजेडी और इंडिया गठबंधन के खेमे में समझी जा सकती है। तूफान से पहले की शांति है और उधर दूसरी तरफ भी तूफान से पहले की शांति है, यानी तूफान दोनों तरफ से है। वो कौन सा तूफान कितना तगड़ा होगा ये जो है थोड़ी देर में स्पष्ट होगा कि किसके पाले में कितने लोग हैं। क्योंकि जब आरजेडी जो है वो अपना दावा पेश करेगी तब ये चीज़ जो है वो सब सब सामने आएंगी कि किसके पाले में कितना दम है या नीतीश कुमार के पास कितना दम है, ये सब चीज़ें सामने आ जाएंगी।
जी जी।
लेकिन कुल मिलाकर के नीतीश कुमार जो है बहुत ज़्यादा उनकी छवि जो है वो ख़राब अब हो चुकी है। अब नीतीश कुमार के पास इसको सुधारने का कोई अवसर बचा नहीं है। आंचल जी।
जी बिल्कुल अमलेंदु जी, और हमारी नजर भी बनी हुई है कि क्या कुछ होता है बिहार में, क्योंकि कुछ ही घंटों में स्थिति साफ हो जाएगी और क्या कुछ होता है ये देखना होगा। लेकिन उससे पहले जितने भी प्रकरण चल रहे हैं वो साफ ये बता रहे हैं कि खेल कोई एक पार्टी नहीं बल्कि यहाँ पर सारी पार्टियां एक दूसरे के साथ कर रही हैं। कल से ही हम इस बात की चर्चा कर रहे हैं और बता रहे हैं कि इस बार नीतीश कुमार बुरी तरीके से फंस गए हैं, Lalu Yadav ने उनके साथ बड़ा खेल कर दिया है और अब congress भी उस पूरे खेल में एक तरीके से हिस्सा बन गई है। पहले पर्यवेक्षक नियुक्त किए गए और फिर मल्लिकार्जुन खड़गे का एक बड़ा बयान आया कि नीतीश कुमार से हम भी संपर्क साधने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन वो हमसे बातचीत नहीं कर रहे हैं। तो जो अभी तक आरोप लगाया जा रहा था कि congress का अड़ियल रवैया है, जैसा कि आपने कहा, वहां पर भी एक तरीके से बड़ा दांव congress ने चल दिया है और पूरी तरीके से यहां पर बिहार में जो है वो ऐसी स्थिति बन गई है कि अब ना bjp के लिए एक तरीके से कोई रास्ता बचा है, ना ही नीतीश कुमार के लिए कोई रास्ता बचा है। और अगर दोनों एक साथ आते हैं तो वही ब्लास्ट होगा और उनके भी कार्यकर्ता और bjp के कार्यकर्ता भी देखते हैं कि कैसे इस बड़े डिसीजन को एक तरीके से आलाकमान का ही डिसीजन होगा, उसे एक्सेप्ट कर पाते हैं या फिर नहीं।
नहीं, निश्चित तौर पर देखिए, जैसा मैंने कहा कि अब नीतीश कुमार को साथ में लेने पे इंडिया गठबंधन को ही ज़्यादा नुकसान होगा, नीतीश कुमार अब इंडिया गठबंधन में अगर रहते भी हैं तो, और भारतीय जनता पार्टी के साथ जाते हैं तो भारतीय जनता पार्टी को नुकसान होगा।
जी।
जो प्रशांत किशोर हैं वो उनका <laughs> तो देख रहा था मैं, वो उनका बयान था कि जो भी नीतीश को साथ लेगा वो पाँच सीटें पाएगा Bihar में। तो उनका दावा, प्रशांत किशोर खैर बातें करते हैं तो उनकी नीतीश से कुछ अपनी अनबन है, लेकिन मतलब नीतीश प्रशांत किशोर की इस बात में दम है कि अब नीतीश की जो स्थिति हो गई है, जो नीतीश को आपको जो भी अब साथ रखेगा उसको नुकसान होगा, वो चाहे भारतीय जनता पार्टी साथ में रखे और चाहे आरजेडी साथ में रखे, अब जो भी नीतीश को साथ में रखेगा उसका ज़बरदस्त तरीके से नुकसान होगा, क्योंकि नीतीश जो है वो जनता की नज़र से एक तरीके से उतर उतर चुके हैं।
जी
तो ये है मामला।
जी बिल्कुल। और अब देखिए bjp के नेता जो हैं वो भी अब बयानबाजी कर रहे हैं और किस तरीके से बड़े सवाल जो हैं वो खड़ा कर रहे हैं।
हेलो हेलो
bjp का ये कहना है कि अभी तक जो कुछ भी हुआ वो हुआ, अब हम नीतीश कुमार के साथ हैं और बयान जो है वो जेडीयू के नेताओं के भी बदलने लगे हैं।
हेलो
और उसी तरीके से bjp नेताओं की कल जो बैठक हुई amit shah के साथ, उसके बाद उनके भी सुर बदल गए हैं। अभी तक जो bjp के बड़े बड़े नेता ये कह रहे थे कि नीतीश कुमार को हम आ, साथ नहीं लाएंगे और नीतीश कुमार के लिए सारे रास्ते बंद हो गए हैं। हालांकि सुशील मोदी जो हैं उनके आ, उनकी बयानबाजी जो है वो पहले ही बदल गई थी और उन्होंने कहा कि राजनीति में ऐसा कुछ नहीं होता है, लेकिन गिरिराज सिंह और तमाम और जो नेता जो इस बात पर अड़े हुए थे कि नीतीश कुमार को हम साथ नहीं लेकर आएंगे और amit shah ने कहा था कि रास्ते बंद हो गए हैं। जब amit shah के साथ कल शाम को बैठक हुई और जिस सर्वे की हम बात कर रहे हैं वो सर्वे दिखाया गया और नेताओं से कहा गया कि हमारी स्थिति ये है, हम बेहद खराब स्थिति में हैं और लोकसभा चुनाव हम हारने जा रहे हैं, ऐसी स्थिति में हम क्या करें। तब उन नेताओं ने कहा ठीक है, आप अगर इस तरीके से जो भी डिसीजन लेते हैं और अगर नीतीश कुमार के आने से फायदा होता है तो ठीक है, हम इस बात पर सहमत हैं। अब bjp तो पूरी कोशिश कर रही है, वो इस बात के लिए लगातार बातचीत कर रही है कि नीतीश कुमार हमारे पाले में आ जाएं और उनके नेताओं ने भी इस तरीके से बातचीत की है। लेकिन इसी बीच अगर देखा जाए अमलेंदु जी, तो जो bjp है उसके सुर तो सर्वे की वजह से बदले हैं, क्या जेडीयू और जो नीतीश कुमार हैं क्या वो इसकी घोषणा कर सकते हैं अभी जल्दी, क्योंकि जो स्थिति बनी हुई है और बताया जा रहा है कि गठबंधन भी टूट गया है, तो क्या कोई बड़ी घोषणा जल्द ही उनकी तरफ से की जा सकती है?
अब देखिए, जो भी घोषणा करनी है वो नीतीश कुमार को घोषणा करनी है कुल मिलाकर के। भारतीय जनता पार्टी की तरफ से भी घोषणा नहीं होनी है और आरजेडी की तरफ से भी घोषणा नहीं होनी। पहली घोषणा जो है वो नीतीश कुमार की तरफ से ही होनी है, और अगर नीतीश कुमार अब घोषणा नहीं करते हैं तो मुझे लगता है कि आरजेडी फिर जाकर के दावा पेश कर देगी सीधे सीधे फिर सरकार बनाने का और समर्थन वापस लेने की का भी कर सकती है, जाकर के पहले कि समर्थन वापस लेते हैं और सरकार जो है हम बनाने का दावा पेश करने समर्थन वापसी के साथ ही।
जी।
तो अब ये नीतीश कुमार के ऊपर जो है निर्भर करता है कि किस तरीके से क्या करना है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के लिए जो है वो रास्ता इतना आसान नहीं हो, जैसा कि सुबह तेजस्वी यादव का बयान वायरल हुआ कि इस बार जो है आसानी से न तख्ता पलट होने देंगे और ना आसानी से किसी की सरकार बनने देंगे। तो इसका मतलब कि जो मैंने शुरू में बात कही थी, जो मेरे पास सूचना है वो सूचना यही है कि आरजेडी प्लान बी पे पूरी तरीके से काम कर चुकी है। नीतीश कुमार जैसे ही गवर्नर के पास अपना इस्तीफा लेकर के जाएंगे, आरजेडी तुरंत सरकार बनाने का दावा पेश कर देगी, अपने विधायकों की परेड भी गवर्नर के सामने करा सकती है।
जी।
जी जी अमलेंदु जी, और इस वक्त bjp के केंद्रीय मंत्री हैं प्रहलाद जोशी, उनका बड़ा बयान आया है और उनका ये कहना है कि आरजेडी और congress पार्टी भ्रष्टाचारियों की पार्टी है, ये सिर्फ अपने परिवार के लिए लड़ने वाली पार्टी है, जनता की समस्याओं से, कठिनाइयों से आरजेडी और congress को कोई लेना देना नहीं है, नीतीश कुमार दुखी हैं।
जी अच्छा।
जी
हाँ, अब नीतीश कुमार तो दुखी हैं, वो भारतीय जनता पार्टी के साथ जाने से दुखी हैं कि आरजेडी के साथ जाने से दुखी हैं या वो दुखी आत्मा ही है, अब ये तो नीतीश कुमार जाने, लेकिन नीतीश कुमार दुखी हैं उसमें कोई शक नहीं है। और मुझे लगता है कि आज के बाद नीतीश कुमार और ज़्यादा दुखी हो जाएंगे, क्योंकि जो परिस्थितियाँ बन रही हैं, जो समीकरण बन रहे हैं, उसके अनुसार तो नीतीश कुमार को अब ज़्यादा दुखी होना होगा। तो अब कुल मिलाकर के ये चीज़ें वो सब सामने आ रही हैं।
जी जी अमलेंदु जी, और इस वक्त जयराम रमेश का भी बड़ा बयान सामने आ रहा है।
चलिए।
जयराम रमेश का यह कहना है कि हमने बार बार कोशिश की नीतीश कुमार से बातचीत करने के लिए, लेकिन मल्लिकार्जुन खड़गे ने कोशिश की लेकिन बातचीत नहीं हो पाई। तो अभी मल्लिकार्जुन खड़गे ने बयान दिया था और उन्होंने कहा था कि हमने कोशिश की है लेकिन संपर्क नहीं हो पाया है। और अब महासचिव congress के जो हैं संचार जयराम रमेश, उनका बड़ा बयान सामने आया है और उनका ये कहना है कि एक बार नहीं बल्कि बार बार हमने कोशिश की है बात करने के लिए, लेकिन अभी कोई भी प्रतिक्रिया जो है वो नीतीश कुमार की तरफ से नहीं आई है। जयराम रमेश का ये बड़ा बयान आया है और इससे पहले हमने आपको बताया कि प्रहलाद जोशी ने जो बयान दिया और अब इन नेताओं की जो बयानबाजी हो रही है और इससे ये साफ नजर आ रहा है कि गठबंधन टूट चुका है, नीतीश कुमार bjp के साथ जा रहे हैं और आधिकारिक घोषणा कभी भी हो सकती है और कभी भी नीतीश कुमार इस्तीफा दे सकते हैं। तो इस वक्त की ये बड़ी खबर है बिहार से और स्थिति पर नजर हमारी बनी हुई है, क्या कुछ आगे होता है इस पर हमारी नजरें बनी हुई है और dblive पर लगातार आपको अपडेट देते रहेंगे। लेकिन इस वक्त जाने का हमारा समय हो रहा है, प्रोग्राम जो है यहीं पर खत्म करते हैं। तो इस प्रोग्राम में बस इतना ही। बिहार में क्या कुछ होता है इसकी अपडेट हम लगातार आपको देते रहेंगे। अमलेंदु जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस मुद्दे पर विस्तार से चर्चा करने के लिए और हमारे तमाम जो दर्शक हैं आप सभी का भी बहुत बहुत धन्यवाद। और जिस तरीके से बिहार में सियासी हलचल चल रही है और जो कुछ भी चल रहा है उस पर लगातार हम अपडेट आपको देते रहेंगे। तो dblive पर आप बने रहिए और देखते रहिए कि क्या कुछ होता है बिहार में। हर पार्टी जो है एक दूसरे के साथ खेल करने की कोशिश में है, लेकिन किसको मिलती है जीत और किसे मिलेगी मात, यह आने वाले दिनों में दिखाई पड़ेगा। और आज की जो स्थिति है वो ऐसी बनी हुई है कि आज कोई निर्णायक फैसला बिहार में हो सकता है। धन्यवाद।